हॅलो विद्यार्थी मित्रांनो, कसे आहात? मजेत ना? मजेतच राहायला हवं बेटा. मी सुशांत, तुमचा फिजिक्स टीचर, स्वागत करतो भारताच्या सगळ्यात मोठ्या एज्युकेशनल प्लॅटफॉर्मवर, ज्याचं नाव आहे फिजिक्सवाला, राईट? आज आपण बघणार आहोत फोर मार्कर्स, राईट? आपण सिरीज सुरू केलेली होती बेटा, राईट? पहिल्या लेक्चरमध्ये वन मार्कर दिलेला होता, त्यानंतर टू आणि थ्री मार्कर. आज आपण बघूया फोर मार्कर्स, ठीक आहे? म्हणजे फोर मार्कर्सला कशा प्रकारे प्रश्न तुम्हाला एक्झाममध्ये विचारल्या जाऊ शकतात आणि प्रोबेबल क्वेश्चन्स कुठले असू शकतात, ह्याच्यावर आपण थोडीशी आज चर्चा करूया, राईट? डेफिनेटली आई होप आप सब लोगों ने वन मार्कर और टू मार्कर्स और थ्री मार्कर्स को अच्छे से किया होगा. वहां पे आप आपको हिंट मिल गई है बेटा क्या कि अगर कोई भी क्वेश्चंस आता है तो उसको कैसे मैं यू नो टैकल करूंगा. देखो वन मार्क के लिए तो ज्यादा कुछ सोचने की जरूरत नहीं पड़ती, या तो एमसीक्यू आएगा, ठीक है, या तो फिर डायरेक्ट वन सेंटेंस टू सेंटेंस वाला क्वेश्चन आएगा. जो एमसीक्यू है आप सीधा स्ट्रेट अवे लाइक जो भी है क्वेश्चन नंबर वन और उसका ए बी और उसके सामने वो ऑप्शन भी लिख देना है ना, यानी ऐसा मत करना कि सिर्फ आप ऑप्शन नंबर लिख के रख देना. अगर मान लो पहले क्वेश्चन का ऑप्शन बी ये सही है तो बी के सामने अगर मान लो मोमेंटम है या फिर सेंट्रिपिटल फोर्स है, जो भी है वो लिख देना वहां पे. तो उसके वजह से क्या होगा बेटा, एक थोड़ा सा अगर मान लो कभी आपका ऑप्शन भी इधर उधर हो जाता है, बी का सी, सी का बी, लेकिन आपने सही वो पढ़ा है तो थोड़ा सा एक एम्बिग्यूटी रहती है, उससे मार्क्स मिल सकते हैं. हो सके तो वो गलती मत करना, लेकिन मैं बता रहा हूं एक, ठीक है. और आ, उसी तरीके से बेटा टू और थ्री, यस टू और थ्री मार्कर्स के लिए जब आप क्वेश्चंस लिखते हो तो ट्राई करो कि थोड़ा सा यू नो उसको प्रॉपर वे में लिख पाओ. एक उसकी डायग्राम अगर हो तो आप बना दो, डायग्राम जहां बन सकती है वहां बना दो. अब कंडीशन है कि आपको डायग्राम कितने अच्छे से आती है, है ना. अगर नहीं आती है, गलत हो रही है तो मत निकालो, कोई भी चीज वहां पे गलत हम नहीं निकालेंगे, ठीक है. तो आज हम देखेंगे थोड़ा सा फोर मार्कर्स, ठीक है. फोर मार्कर्स में हमको एक एक क्वेश्चन के लिए थोड़ा ज्यादा टाइम लगने वाला है, इसलिए डेफिनेटली मैं कुछ गिने चुने ही क्वेश्चंस आपके सामने यहाँ पे लेके आया हूं. उससे आपको एक हिंट मिलेगी कि अगर ऐसे क्वेश्चंस आते हैं तो उसको कैसे यू नो अटेम्प्ट करना चाहिए. फाइन, चलो तो स्टार्ट करते हैं. देखेंगे आज हम क्या-क्या देखने वाले हैं. डेफिनेटली हम सारे ही चैप्टर्स जो है वो यहाँ पे कवर करने वाले हैं. इन द सेंस सारे चैप्टर से मैं कुछ कुछ क्वेश्चंस लेके आया हूं, ठीक है. So rotational dynamics, mechanical properties of fluids, thermodynamics, oscillations, okay, superposition of waves, kinetic theory of gases and radiation, wave optics, electrostatics, current electricity, magnetic field due to electric current, magnetic material, EMI, AC, dual nature, structure of atoms and nuclei and the semiconductor devices. तो इतने सारे चैप्टर्स के हम क्वेश्चंस देखने वाले हैं. चलो, so without wasting time, I am going to start our first chapter That is rotational dynamics, और उसी का एक क्वेश्चन जो है हम यहाँ पे देखने वाले हैं. ठीक है, तर काय म्हणतं बघा, state and explain the theorem of parallel axis. State and explain, तुम्हाला इथे स्टेट पण करायचं आहे, म्हणजे तुम्हाला इथे डेफिनेशन पण लिहायचे आहे आणि त्याला एक्सप्लेन पण करायचं आहे the theorem of parallel axis. आता बघा, हा चार मार्कासाठी जर प्रश्न असेल, ठीक आहे, तर डेफिनेटली याच्यामध्ये तुम्हाला त्याचं डेरिवेशन पण करावं लागेल. जरी तिथे डेरिवेशन लिहिलं नसेल तरी सुद्धा तुम्हाला तिथे त्याचं डेरिवेशन द्यावं लागेल, राईट. मग what is, uh, you know the parallel axis theorem? कसं असते पॅरलल ॲक्सिस थेरम? मी आधी इथे डायग्राम काढून घेतो. ठीक आहे, डायग्राम जर आपण काढली तर आपल्याला अर्ध्या गोष्टी ज्या आहेत ते क्लिअर होतात. सपोज करा एक अशी माझ्याकडे बॉडी आहे, ओके, आणि त्या बॉडी थ्रू राईट मी एक ॲक्सिस पास करतोय जी डेफिनेटली त्याच्या सेंटर ऑफ मासमधून, अ, यु नो जात आहे, ही पहिली ॲक्सिस. आणि दुसरी ॲक्सिस ही एक रेफरन्स ॲक्सिस आहे ज्यामधून मला एक मोमेंट ऑफ इनर्शिया वेगळा काढायचा आहे. ठीक आहे, तर मी अशा प्रकारे आधी याची डायग्राम ड्रॉ करून घेणार आणि इथे जे आहे ते थोडंसं जेणेकरून जे मला ॲक्सिस आहे ते व्यवस्थित मिळाली पाहिजे. ठीक आहे, येस, तर तुम्ही इथे बघू शकता मी दोन ॲक्सिस यु नो इथे काढलेले आहेत बेटा. आणि सपोज करा ही जी आहे ही ॲक्सिस चालली आहे तुमची सेंटर ऑफ मासमधून, तर ह्या, अ, बॉडीचा जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आहे त्या सेंटर ऑफ मासमधून तो काय असणार आहे, आय सी. आणि हा सपोज करा आय नॉट जे आहे ते काय आहे, एक मोमेंट ऑफ इनर्शिया आहे जे ह्या ॲक्सिसच्या अबाउट आहे या बॉडीचं, राईट. म्हणजे डेफिनेटली मला ह्या ॲक्सिसच्या अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया दिलेला आहे, मला ह्या ॲक्सिसच्या अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया काढायचा आहे. ही आहे ती थिअरम. मग याच्यामध्ये आपण फॉर्म्युला काय डिराईव्ह करतो, सरळ सरळ फॉर्म्युला काय डिराईव्ह करतो, I naught is equals to I C plus M H square, बरोबर आहे ना? असंच फॉर्म्युला असतो की नाही? इथे लिहायला जागा नाहीये, मी खाली लिहून घेतो. ठीक आहे, फायनली आपण फॉर्म्युला काय काढणार आहोत, I naught is equals to I C plus M H square, है ना. आय सी तुम्हाला कळतंय, एम काय आहे mass of this body, and H काय आहे distance, perpendicular distance between the two axis. म्हणजे सपोज करा आता हे जर दोन पॉइंट्स आहेत, है ना, हे जर मी येस सपोज करा हे जर दोन पॉइंट्स आहेत, हा एक पॉइंट आहे आणि हा दुसरा पॉइंट आहे, तर ह्या दोघांमधला जो परपेंडिक्युलर डिस्टन्स आहे बेटा तो काय राहणार आहे, तो राहणार आहे तुमचं एच, राईट. मग याला डिराईव्ह करताना आपण इथे एक मास कन्सिडर करतो आणि थोडंसं काहीतरी कन्स्ट्रक्शन करतो असं.
जर तुमच्या लक्षात येत असेल तर, आणि थोडंसं जॉमेट्री ऑफ फिगरचं यूज करून आपण काय करतो बेटा त्याचं डेरिवेशन. तर आता बघा, मी तुम्हाला आधी स्टेट केलाय, म्हणजे काय आहे मोमेंट ऑफ इनर्शिया, सॉरी काय आहे पॅरलल ॲक्सिस थेरम ते तुम्हाला सांगितलंय. काय आहे, जर मला ह्याच्या अबाउट म्हणजे एखाद्या बॉडीच्या अब एखाद्या बॉडीच्या ॲक्सिसच्या अबाउट मला जर मोमेंट ऑफ इनर्शिया काढायचं असेल आणि ती ॲक्सिस जर पॅरलल असेल त्या ॲक्सिसला, ज्या axis through, uh, you know moment of inertia आहे जो सेंटर ऑफ मासमधून पास होतोय, राईट, तर त्या केसमध्ये त्याचा फॉर्म्युला काय बनणार आहे, I naught is equals to I C plus M H square. I hope this is clear, right. मग डेफिनेशन काय याच्यामध्ये लिहायचं, स्टेटमेंट काय लिहायचं, मी असं लिहून घेऊ काय ते स्टेटमेंट. हा खूप काय म्हणू आपण फेमस प्रश्न आहे, हा वारंवार एक्झाममध्ये विचारलेला आहे. स्टेटमेंट काय आहे, द मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ठीक आहे, the moment of inertia about an axis, ठीक आहे, मी इथे लिहून घेतो I naught, okay, about an axis parallel to the axis passing through its center of mass, the moment of inertia, uh, about an axis, uh, parallel to the axis passing through center of mass of body is the sum of, मी असं लिहून घेऊ, moment of inertia passing through its center of mass and product of mass of the body and square of the perpendicular distance between two axes, है ना. हे काय बेटा त्याचं स्टेटमेंट आहे, है ना. काय म्हणतात बघा, एकदा व्यवस्थित बघून घ्या. काय म्हणतात, the moment of inertia about an axis parallel to the axis passing through the center of mass of body is the sum of the moment of inertia passing through its center of mass and the product of the mass and the square of the perpendicular distance between the two axes. याला स्टेटमेंटमध्ये लिहायचं झालं तर कसं लिहाल तुम्ही, therefore I naught is equals to I C plus M H square, है ना. हा स्टेटमेंट झाला बेटा, ठीक आहे ना. हा काय झाला तुमचं स्टेटमेंट झाला. आता याला तुम्ही एक्झाम्पल देऊन सुद्धा, अ, यु नो एक्सप्लेन करू शकता. जसं फॉर एक्झाम्पल एखाद डिस्क घ्या तुम्ही आणि डिस्कचा सेंटर ऑफ, जसं फॉर एक्झाम्पल चला मी इथे करून घेऊ का, इथे करून घेतो एक्झाम्पल, चला एक्झाम्पल करून घेतोय मी, ठीक आहे. एक्झाम्पलमध्ये मी ह्या प्रकारे डिस्क्राईब करू शकतो. Example, suppose this is the disc, ठीक आहे, आणि, अ, सपोज करा मोमेंट ऑफ इनर्शिया मला ह्या ॲक्सिसच्या अबाउट माहिती आहे, डेफिनेटली माहिती आहे, आणि मोम-, मोमेंट ऑफ इनर्शिया मला ह्या ॲक्सिसच्या अबाउट काढायची आहे, जे की पॅरलल आहे ह्या ॲक्सिसला, है ना, जे की पॅरलल आहे बेटा कशाला, त्या गिवन ॲक्सिसला पॅरलल आहे. Suppose this is the moment of inertia about this axis, okay, मी, अ, लिहून घेतोय त्याला नीट व्यवस्थित, फाईन. हा सपोज करा हा जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया हा काय होणार आहे तुमचं आय सी, आणि हे काय होणार आहे बेटा तुमचं आय नॉट. आता आय सी मला माहिती आहे, आय सी किती असते रे सांगा बरं मला. आय सी असतो M R square by two, है ना. हे काय आहे, आय सी आहे. मग आय नॉट काय होणार आहे, therefore I naught is equals to formula लावा I C plus M H square. M H काय, perpendicular distance between the two. आता ह्या केसमध्ये परपेंडिक्युलर डिस्टन्स म्हणजे काय, radius of the disc, so that is M R square, है ना. आय सी काय आहे, already M R square by two आहे, प्लस एम आर स्क्वेअर जर तुम्ही कराल तर फायनली तुम्हाला इथं मोमेंट ऑफ इनर्शिया मिळतो किती, M, uh, sorry thrice M R square by two, that is what, thrice M R square by two. So this is what, this is your I naught.
I hope this is clear, है ना. म्हणजे तुम्हाला इथे एक एक्झाम्पल दिलेलं आहे, म्हणजे एक्झाम्पल थ्रू तुम्ही त्याला डिस्क्राईब करू शकता. ठीक आहे. आता मी तुम्हाला म्हटलं होतं काय की 4 मार्कासाठी जर असेल तर त्याचं थोडंसं डेरिवेशन सुद्धा द्यायचं. आता हे एक्सप्लेनेशन झालं, राईट, हे आपलं थोडंसं स्टेटमेंट झालं. एवढं पुरे नाही, आपण थोडंसं त्याच्यामध्ये समोर जाऊया आणि थोडंसं त्याला डिराईव्ह करण्याचा प्रयत्न करूया. मी ते डायग्राम इथे परत काढणार. ठीक आहे, सपोज करा ही तुमची बॉडी आहे, ओके, आणि ह्या ॲक्सिसच्या अबाउट, ठीक आहे, सपोज करा ही पहिली ॲक्सिस आहे, ॲक्सिस ऑफ रोटेशन, आणि ही त्याला पॅरलल ॲक्सिस आहे. ठीक आहे, ओके. मग सपोज करा की हा आहे त्याचा परपेंडिक्युलर डिस्टन्स ह्या दोन ॲक्सिस मधला, this is your perpendicular distance, आणि हा एक मास आहे डी एम. ठीक आहे, मी इथून याला परपेंडिक्युलर करतो आणि ही ॲक्सिस थोडीशी प्रोड्यूस करतोय, ठीक आहे, इकडे, आणि याला इथे जॉईन करतोय. हे, हे आपली जॉमेट्री असते तिथे, राईट. त्यानंतर बघा, सपोज करा this is A, this is B, this is C and this is D, आणि ह्या डी वर मास आहे सपोज करा डी एम, है ना. तर ह्या ॲक्सिसच्या अबाउट आणि ह्या ॲक्सिसच्या अबाउट मला जर मोमेंट ऑफ इनर्शिया काढायचा असेल तर मी कसं लिहू शकतो बघा, the moment of inertia about, uh, you know the axis passing through that B, और इथे मी सी लिहून घेऊ का, सेंटर ऑफ मास आहे तिथे सी योग्य वाटेल. ओ, ओ जस्ट अ सेकंड, हम्म, हा होईल तुमचा सी आणि हा पकडा बी. ठीक आहे, तर सीच्या अबाउट जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आहे याला आपण काय म्हणूया, याला आपण म्हणूया सपोज करा आय नॉट, तर याला आपण काय म्हणूया सपोज करा तुमचं आय सी. तुम्ही काही पण, अ, नावं घेऊ शकता, काही असं मोठं विषय नाही त्याच्यामध्ये. ठीक आहे, तो आय सी, अ, बराबर क्या होगा, इंटिग्रेशन ऑफ डी एम, है ना, सी डी स्क्वेअर, है ना, एम आर स्क्वेअर होतो की नाही. तर डी एम जर आपल्याला इंटिग्रेट करायचं असेल तर D M integration of D M into R square, that is a distance. अगदी त्याच प्रकारे आय नॉट बरोबर काय होणार आहे, आय नॉट बरोबर तुम्ही जर बघाल या केसमध्ये तो होतोय काय, ए डी स्क्वेअर, है ना, integration of D M into what, A D square. हे कळतंय का तुम्हाला? नॉर्मल फॉर्म्युला काय आहे बेटा मोमेंट ऑफ इनर्शियाचा, एम आर स्क्वेअर, है ना. आता आपण छोटा मास घ्यायचा डी एम आणि मग त्याला इंटिग्रेट करायचं त्या ॲक्सिसच्या अबाउट, मग ते आपल्याला काय मिळणार आहे, integration of D M into R square. आता इथे ह्या केसमध्ये आर जर मी ही ॲक्सिस पकडली तर सी डी हा डिस्टन्स होतोय आणि ही ॲक्सिस पकडली तर ए डी हा डिस्टन्स होतोय, right. I hope this is clear. मग आता मी काय करणार, देअरफोर मला आय नॉट काढायचा आहे, मी यालाच थोडंसं एक्सटेंड करतोय, देअरफोर इंटिग्रेशन ऑफ डी एम. आता जॉमेट्री बघा, ए डी स्क्वेअर है ना, ए डी स्क्वेअर बरोबर असं लिहू शकतो का मी, A B square plus B D square, है ना, मी लिहू शकतो, that is A B square plus B D square according to the Pythagoras theorem, कारण ते काय बेटा 90 डिग्री आहे, है ना. That D B is perpendicular to what? B C. I hope this is clear. Okay, now आता थोडंसं जे तुम्हाला ए बी दिसतंय मी त्याला A C plus C B लिहू शकतो. Therefore integration of D M, ठीक आहे, in bracket A B square म्हणजे काय? A C plus C B square, A C plus C बीचं whole square plus B D square, है ना. काहीच नाही केलं मी, मला जेवढं दिसतं फक्त मी तेवढंच केलं, बाकी काहीच नाही केलं त्याच्यामध्ये. ठीक आहे, आता मी याला एक्सटेंड करणार. So therefore that is equals to integration of हा डी एम इकडे घेऊया, ठीक आहे, A C square plus C B square plus twice A C into what? C B, okay, plus B D square. I hope this is clear, right. आता बी डी स्क्वेअर बघा, हा बी डी स्क्वेअर आणि सी बी स्क्वेअर म्हणजे काय होतंय तुमचं, हे सी डी स्क्वेअर होतंय, राईट. कारण इथे बघा ना हा 90 डिग्री आहे, so this square plus this square is equals to this square, तर मला तेच लिहायचं आहे या केसमध्ये. So therefore that is equals to integration of D M in bracket A C square मी जसं तसं लिहितो या केसमध्ये, ठीक आहे. ए सी स्क्वेअर, अच्छा ए सी स्क्वेअर म्हणजे काय, perpendicular distance between the two axis of rotation आहे ना. तर बघा हे ए सी म्हणजे काय, दोन ॲक्सिस मधला डिस्टन्स, मी याला एच लिहू शकतो, तर मी याला याच्यामध्ये एच स्क्वेअर करून घेतोय सरळ, ठीक आहे. सी बी स्क्वेअर आणि बी डी स्क्वेअरला मी सी डी स्क्वेअर लिहून घेतो इथे, प्लस सी डी स्क्वेअर, आणि इथे ते काय प्लस ट्वाईस ए सी म्हणजे काय तुमचं एच इंटू सी बी, है ना, हे जे तुम्हाला सी बी दिसतंय ते, ठीक आहे. आता इथे मी ब्रॅकेट कंप्लीट करतोय. आता बघा तुम्ही हा इंटिग्रेशन डी एम याला पण लागणार, याला पण लागणार आणि ह्याला पण लागणार. आता बघा integration of D M into C D square, हे बघा integration of D M into C D square म्हणजे आय सी स्क्वेअर होतो, म्हणजे याला मी आय सी स्क्वेअर लिहू शकतो. आणि integration of D M into H square, चला मी समोर घेतो, काही हरकत नाही. So therefore I naught is equals to वेगळं वेगळं करून घेतो आता. Integration of D M into H square हा पहिला झाला पार्ट, दुसरा integration of D M into what C D square I suppose, है ना, सी डी स्क्वेअर, आणि plus integration of D M into twice H आणि काय आहे तुमचं सी बी, ठीक आहे. आता बघा तुम्ही D M into H square, आता इंटिग्रेशन एच तर हा कॉन्स्टंट आहे, तर त्याच्यामुळे हा बाहेर येणारा फक्त इंटिग्रेशन ऑफ डी एम होईल. तर त्या केसमध्ये मला काय मिळणार आहे, that is equals to M capital M, that is the mass of the whole body into H square plus D M into C D square म्हणजे हा आय सी होतोय, प्लस ह्याचं इंटिग्रेशन जे आहे ते बेटा ते झिरो येतोय, आणि सरळ म्हणून मी लिहू शकतो I naught is equals to I C plus M H square. So this is the formula for what parallel axis theorem. तर तुम्हाला अशा प्रकारे याला एक्सप्लेन करून व्यवस्थित डायग्राम काढून तुम्हाला सगळ्या गोष्टी कराव्या लागतात. आता बघा, तर तुम्ही दोन जागी डायग्राम काढले, ते दोन जागी डायग्राम काढायची गरज आहे का? बिलकुल नाही आहे. मी फक्त मला तिथे लिहिण्यासाठी घेतला. तर तुम्ही जेव्हा हे लिहाल, आता हे थोडंसं मोठं झालं लिह-, लिहिताना नाही का, असं हँडरायटिंगमुळे थोडंसं, राईट, पण ते तुमच्या पेजमध्ये जर तुम्ही करण्याचा प्रयत्न कराल ना, तर डेफिनेटली तुम्हाला ते कमी पेजमध्ये येऊन व्यवस्थितरित्या तुम्हाला पूर्णपैकी पूर्ण मार्क्स मिळतील या केसमध्ये, राईट. त्याचं तुम्ही युनिट सुद्धा लिहू शकता, unit of moment of inertia, म्हणजे कसं आपल्याला आपला उत्तर एकदम अट्रॅक्टिव्ह करता येईल त्याच्यावर थोडंसं लक्ष द्यायचं. स्टेटमेंट लिहायचं, एक्सप्लेन म्हटलं तर एखादं एक्झाम्पल द्यायचं, दोन मिनिटाचा एक्झाम्पल असतो किंवा दोन तीन लाईनीचा एक्झाम्पल असतो आणि त्याला थोडंसं डिराईव्ह करायचं, मार्क्सच्या हिशोबाने त्याला सोडवण्याचा प्रयत्न करायचा. ठीक आहे बेटा, चला next question. A flywheel use to prepare. आता एक क्वेश्चन घेऊया आपण ह्याच याच्यावरचं चॅप्टरवरचं, ठीक आहे. पहिला काय म्हणतोय क्वेश्चन, काय म्हणतो बघा. A flywheel used to prepare earthenware pots is set into rotation at 100 RPM, है ना. तर मी फ्रिक्वेन्सी घेतोय, किती आहे बेटा, 100 RPM. 100 RPM म्हणजे किती RPS? 100 by 60 RPS divided by 60 करावं लागतं आपल्याला. It is in the form of a disc of mass 10 kg and radius of 0.4 meter. So you have the disc, ज्याचं मास आहे बेटा किती तुमचं, हां एक सेकंड, मास आहे किती, ते आहे तुमचं टेन के जी, ओके, आणि त्याचं रेडियस आहे झिरो पॉईंट फोर मीटर, ठीक आहे. A lump of clay to be taken equivalent to a particle of mass 1.6 kg falls on it and adheres to it at a certain distance x from the center. ठीक आहे, मी एक छोटा एम लिहितो याच्यामध्ये. छोटा एम किती आहे बेटा, वन पॉईंट सिक्स के जी, आणि एक्स काय आहे ते मला माहिती नाही आहे. Calculate x if the wheel now rotates at eighty R P M. Yes, eighty R P M म्हणजे मी सरळ एटी बाय सिक्स्टी इथे आर पी एस लिहून घेतोय आणि तुम्हाला काढायचा आहे x is equals to what. आता हा प्रश्न काय आहे ते तुम्हाला मी इथे समजावून सांगण्याचा प्रयत्न करतोय. बघा, प्रश्न ॲक्च्युली असा आहे की एक व्हील आहे, म्हणजे आपलं कुंभार जो असतो ना, जो घडे बनवतो मातीचे, राईट, ते एक आहे त्याच्यामध्ये, ठीक आहे. आणि ते जे आहे बेटा ते एका यु नो ॲक्सिस थ्रू जे आहे ते इथून पास होत आहे असं, आणि ते फिरत आहे डेफिनेटली, ठीक आहे. मी याला इथून इथपर्यंत घेतोय, ठीक आहे, I hope this is clear. तर ते काय होतं बेटा, फिरत आहे, ठीक आहे ना. It is suppose it is moving like this. आता काय होतंय, जेव्हा हे फिरतंय तेव्हा त्याचा आरपीएम किती आहे, hundred by sixty R P S आहे, ठीक आहे. याचं मास आहे किती, टेन के जी, आणि रेडियस जे आहे ते किती आहे त्याचं, zero point four metre, right. आता काय होतंय, अचानक एक छोटासा मास, एक छोटासा, अ, यु नो रेतीचा जो एक बॉल आहे तो इथे एका पर्टिक्युलर जागी येऊन असं पडतोय, है ना. इथे पडल्यावर तो इथून इथला डिस्टन्स जो आहे तो एक्स आहे. आता डेफिनेटली तिथे तो मास पडल्यामुळे काय होणार आहे, त्याचं मोमेंट ऑफ इनर्शिया वाढेल. मग मोमेंट ऑफ इनर्शिया जर वाढेल मग त्याची अँग्युलर स्पीड काय होणार आहे, कमी. म्हणजे कन्सेप्ट कुठला लागला इथे, इथे कन्सेप्ट लागला आहे law of conservation of momentum, है ना. मी इथे लिहून घेतो काय तुमचं जे कन्सेप्ट आहे ते काय यूज झालं आहे, conservation of angular momentum. I hope this is clear. काय लागलं आहे, कन्झर्वेशन ऑफ अँग्युलर मोमेंटम. मग ह्या केसमध्ये कसं म्हणतात, I one omega one is equals to काय असतो, I two omega two if external torque acting on the body is what, zero, बराबर. अँड डेफिनेटली तेच आहे, इथे एक्सटर्नल टॉर्क काय आहे, झिरोच आहे. मग याला कसं सॉल्व्ह कराल तुम्ही, है ना. तर याला ह्या प्रकारे आपल्याला लिहायचं आहे. बघा आता चार मार्काचं म्हटल्यावर थोडंसं त्याला व्यवस्थित आपल्याला करावं लागेल, है ना. म्हणजे सगळं लिहावं लागेल, कन्सेप्ट आपल्याला लिहावं लागेल, डायग्राम काढावं लागेल, गिवन डेटा लिहावं लागेल, राईट. तर सर्वात आधी मी काय करणार आहे, आता आय वन काढणार आहे. आय वन म्हणजे काय, तेच तुमचं moment of inertia in the first condition. Therefore I one आहे ते किती राहणार आहे तुमचं, डिस्क म्हटल्यावर एम आर स्क्वेअर, है ना, M R square by two. आलं लक्षात. बाकी फ्रिक्वेन्सी तुम्हाला दिलेली आहे. आणि आय टू म्हणजे काय आहे तुमचं, आता बघा M R square by two हे तर राहणारच आहे, बट सोबत सोबत जे स्मॉल एम आहे आणि तो at a particular distance M x square हे सुद्धा मला लिहावं लागेल, कारण आपल्याला माहिती आहे एखादी जर, अ, ऑब्जेक्ट ॲक्सिस ऑफ रोटेशनपासून आर अंतरावर असेल तर मोमेंट ऑफ इनर्शिया आपण कसं त्याला करतोय, that is M x square और sorry M R square directly. आता ह्या केसमध्ये small M into x square हे काय झालं तुमचं, अ, I two. Now according to law of conservation of energy, मी असं लिहून घेतो, तुम्ही पूर्ण लिहायचं बेटा त्याच्यामध्ये. According to law of conservation of, मी एनर्जी म्हटलं का नाही, हा, according to law of conservation of angular momentum है ना. काय होतंय याच्यामध्ये? I one omega one is equals to I two omega two. I one omega one is equals to काय होतं बेटा? I two omega two. मग याला कसं करायचं, है ना, याला कसं करायचं, लिहायचं सरळ सरळ. आय वन काय आहे तुमचं? M R square, okay, M R square by two. आणि ओमेगा वन म्हणजे काय? Two pi into first frequency, that is equals to I two काय येतं माझ्याकडे? M R square by two plus small M x square, हा पूर्ण ब्रॅकेट इंटू, इंटू काय येणार आहे? Two pi N two, into काय येणार आहे तुमचं? टू पाय एन टू. आता याच्यामध्ये जेही मला कॅन्सल करायचं आहे ते मी करू शकतो, ठीक आहे. या केसमध्ये बघा टू पाय, इथे टू पाय कॅन्सल होत आहे, ठीक आहे. बाकी तर मी हे कॅन्सल करू शकणार नाही, टू करू शकतो, तर याला इकडे टू एम एक्स करावं लागेल, ठीक आहे. तर मी लिहून घेतो सरळ सरळ. एम किती दिलेला आहे बेटा? टेन इंटू आर स्क्वेअर म्हणजे झिरो पॉईंट फोरचं स्क्वेअर म्हणजे झिरो पॉईंट सिक्स्टीन, चला डिवायडेड बाय मी टू करून घेतोय, इंटू एन वन किती होत आहे? हंड्रेड बाय सिक्स्टी होत आहे, right. That is equals to M R square again तेच ten into zero point sixteen divided by two plus M किती आहे? स्मॉल मास किती होतं बेटा? That is one point six, okay, one point six into x square, ठीक आहे, हा होल ब्रॅकेट होता, आणि मल्टिप्लाय बाय इथे मला काय लिहिता येईल? एटी बाय सिक्स्टी, ठीक आहे. आता तुम्ही बघू शकता हा सिक्स्टी सिक्स्टी इथे कॅन्सल होतोय, ठीक आहे. बाकी आता मला सरळ सरळ सॉल्व्ह करायचं आहे या केसमध्ये, ठीक आहे. आता बघा, अं, हा मी सरळ करू शकतो. हे काय होतंय तुमचं one point six divided by two म्हणजे हे होतंय तुमचं झिरो पॉईंट एट इंटू हे होतंय तुमचं हंड्रेड, ठीक आहे. अं, दॅट इज इक्वल्स टू हे किती होतंय तुमचं, अं, सपोज करा हे फाईव्ह आणि सिक्स्टीन फाईव्ह जा एटी म्हणजे हे होतंय तुमचं zero point eight, okay, plus one point six the whole square आणि या होल ब्रॅकेटला मल्टिप्लाय बाय येतं इथे एटी, ठीक आहे. I hope this is clear, fine. हे वरचं आहे, मी याला वर थोडंसं शिफ्ट करून घेतोय एटी बाय सिक्स्टी, ठीक आहे. इथे सिक्स्टी कॅन्सल केलंय. आता बघा हे फोरचं याच्यामध्ये जाईल डिव्हिजन आणि याच्यामध्ये फाईव्हचं जाईल. झिरो पॉईंट एट इंटू फाईव्ह म्हणजे हे होतंय तुमचं फोर, दॅट इज इक्वल्स टू मी याला मल्टिप्लाय करतोय, हे होतंय तुमचं three point two plus sixteen फोरचा सिक्स्टी फोर म्हणजे six point four into x square, ठीक आहे. आता याला इकडे घेऊन या, हे काय होतं तुमचं zero point eight is equals to six point four x square, ठीक आहे. And therefore x square is equals to मला वाटतं वन बाय एट मिळेल मला. Therefore x square is equals to one by eight मिळतो and therefore x is equals to तुम्हाला व्हॅल्यू मिळतो one by root eight metre.
आलं? असं उत्तर तुम्हाला एक्झाममध्ये लिहावं लागेल. मग फायनली तुम्ही या डायग्राममध्ये थोडेसे चेंजेस करू शकता आणि ह्याच्यामध्ये एक्समध्ये तुम्ही इथे लिहू शकता x is equals to one by root of eight metre, right. जर तुम्ही पूर्ण कॉन्फिडन्स आहात तर डेफिनेटली तो लिहा, one by root eight metre लिहा, नसाल तर नका लिहू, ठीक आहे. तुम्ही खाली राहू द्यायचं, जसं आन्सर आहे तसं राहू द्यायचं. Let that examiner check the step. So you have to write like this, this, ठीक है बेटा, this and this. Fine, I hope this all is clear, right. Moving to the next question. Okay, चलो सामने चलते हैं बेटा. अभी मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ फ्लूइड का देखेंगे, ठीक है. वैसे तो मैंने इसके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपको मुझे लगता है 2 और 3 मार्कर्स में मैंने लिखवा के दिया हूं, ठीक है. कुछ जो क्वेश्चंस है हमको लगता है कि नहीं आ सकते हैं, लेकिन कभी-कभी वो उतर जाता है, ठीक है. तो एक क्वेश्चन है जो आपको बहुत इजी लगता होगा, बट स्टिल वो हमको यहाँ पे लेना जरूरी है. क्या? Derive the relation between what surface energy and the surface tension, है ना. अभी यहाँ पे देखो सरफेस एनर्जी और सरफेस टेंशन के बीच में मुझे डेरिवेशन निकालना है. अभी the, uh, what can I say, the derivation is so simple, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे हमको प्रेजेंटेशन कैसे करना है इसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा, राइट. अब अगर 4 मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा जाता है बेटा, तो सबसे पहले देखो आपको एनर्जी लिखना, आपको लिखना पड़ेगा definition of surface energy and surface tension, ठीक है. अब सरफेस एनर्जी की क्या डेफिनेशन है और सरफेस टेंशन की क्या डेफिनेशन है. देखो सरफेस टेंशन का डेफिनेशन तो आपको पता है, tangential force per unit length acting on both sides of an imaginary line drawn on the free surface of the liquid, that is called as what? Surface tension. और इसकी डेफिनेशन मैंने 2-3 में लिखवा के दी है. सरफेस एनर्जी का भी आपको डेफिनेशन लिखना पड़ेगा. इसको कैसे लिखोगे आप? द एनर्जी स्टोर्ड, है ना, या फिर, अ, जो भी हमारा फॉर्मूला होता है, जैसे हमारा, अ, सरफेस एनर्जी का फॉर्मूला होता है surface tension into the change in the area. तो मॉलिक्यूलर थ्योरी के बेसिस पे हमने उसका डेरिवेशन निकाला था. कैसा कि हमको पता है जो भी मॉलिक्यूल्स सरफेस फिल्म में होते हैं उसके ऊपर एक डाउनवर्ड फोर्स एक्ट होता है, एक रिजल्टेंट डाउनवर्ड फोर्स एक्ट होता है, तो वो नीचे जाने की कोशिश करते हैं, राइट. तो अगर हमको सरफेस एरिया बढ़ाना है तो हमको नीचे से मॉलिक्यूल ऊपर लेके आने पड़ेंगे. हे कळतं काय मी तुम्हाला काय म्हणतोय की जेव्हा आपल्याला एखाद्या फिल्मची सरफेस एनर्जी वाढवायची आहे तर मग आपण कसं करू, खालून जे आहे ते आपण मॉलिक्युल्स वर घेऊन येऊ, तेव्हा त्याच्यामध्ये काय होतं बेटा, एनर्जी स्टोअर होत आहे. तर मग हे सरफेस एनर्जीचे डेफिनेशन आपण काय म्हणायचं, work done in bringing the molecules from inside the liquid to the surface film is stored in the surface film as what its surface energy. तो सरफेस एनर्जी काय आहे बेटा, जेव्हा आपण मॉलिक्युल्स खालून म्हणजे, अ, डीप इनसाइड द लिक्विड मधून सरफेस फिल्ममध्ये घेऊन येतोय आणि ते करण्यासाठी जे आपल्याला वर्क डन करावं लागतं that is what surface energy. तर तुम्हाला दोघांच्याही डेफिनेशन्स इथे लिहावं लागेल. बघा, अ, डेफिनेशन मी इथं लिहून घेतो, तुम्हाला लिहायचं आहे, ठीक आहे. सरफेस टेन्शनची आधी डेफिनेशन लिहायची.
ठीक आहे, सरफेस टेन्शन डेफिनेशन. अगदी त्याच प्रकारे सरफेस एनर्जीची जी तुम्हाला मी आत्ता डेफिनेशन सांगितली ते सुद्धा तुम्हाला तिथे लिहायची आहे. I hope this is clear. Surface tension and what surface energy ह्या दोन गोष्टींची तुम्हाला तिथे, अ, डेफिनेशन लिहायची आहे बेटा. ठीक आहे. आता बघा याच्यामध्ये रिलेशन डिराईव्ह करता वेळी आपल्याला आधी त्याची एक डायग्राम काढावी लागते, हे तुम्हाला चांगल्या प्रकारे माहिती आहे आणि ते मी इथे डायग्राम काढतोय आता. सपोज करा ही एक, अ, फ्रेम आहे, है ना, फ्रेम आहे. अ, असं करण्यापेक्षा मी ही अशी फ्रेम घेतो, है ना, हां अशी फ्रेम होती, राईट. आपल्याला बुकमध्ये पण अशीच फ्रेम दिलेली आहे, ठीक आहे. आणि या फ्रेमला एक असं थोडंसं पॅरलली मी एक हे असं घेतोय, ठीक आहे, फाईन. आता सपोज करा की हे तुमचं ए बी सी आणि डी ही ओरिजिनल फ्रेम आहे आणि आता काय करतोय मी याला इथून इथे शिफ्ट करतोय असं, ठीक आहे. Suppose this is B dash and suppose this is C dash. Obviously याच्यावर जे फोर्स आहे ते या साईडला ॲक्ट होतोय आणि मला ही फ्रेम जी आहे त्या साईडला घेऊन जायचं आहे. बघा अशा प्रकारे लिहायचं आहे, अशा प्रकारे डायग्राम काढायचे आहे, तेव्हा तुम्हाला पूर्ण मार्क्स मिळतील. बघा हे मला माहिती आहे की तुमचं ऑलमोस्ट झालेलं आहे, अभ्यास झालेला आहे, नसेल झालं तरी काळजी करायची नाही बाळांनो, थोडंसं इथे कॉन्सन्ट्रेट करायचं, होऊन जाईल तुमचं, ठीक आहे. तर फोर्सची डायरेक्शन दाखवायची तुम्हाला, नीट डायग्राम दाखवायची. A B C D initial frame आहे डेफिनेटली, म्हणजे तुम्ही हे एक फ्रेम घेतलंय आणि त्या फ्रेमला तुम्ही सोप सोल्युशनमध्ये बुडवून काढलाय, बुडवून काढल्यावर इथे एक सरफेस फिल्म तयार झालेली आहे, राईट. मग एक सरफेस फिल्म इथे जे तयार झालेली आहे ती सरफेस फिल्मची टेंडन्सी असते की ती कमीत कमी सरफेस एरिया ठेवणार. का बरं? कारण तुम्हाला माहिती आहे की जेही सरफेस फिल्ममध्ये, अ, मॉलिक्युल्स असतात त्याच्यावर एक नेट इनवर्ड फोर्स ॲक्ट होतं. मग ती काय करण्याचा प्रयत्न करेल, ती सरफेस फिल्म कमी करण्याचा प्रयत्न करेल. डेफिनेटली फिल्म इकडून पण राहणार आहे आणि तिकडून त्या साईडनं पण राहणार आहे, बरोबर आहे. तर तुम्हाला तेच लिहायचं आहे. काय, let, uh, let's take A B C D a frame, then dip it in the, the soap solution and take out. The film is formed in between A, B, C and D. Now समोर काय म्हणायचं, let's move that, uh, B C towards B dash C dash, म्हणजे आपल्याला तिकडे घेऊन जावं लागेल. म्हणजे आपण आपला जो फोर्स लावतो तो ह्या डायरेक्शनला लावतोय.
Exactly opposite due to the force due to the surface tension, म्हणजे आपण सरफेस टेन्शनच्या फोर्सच्या अगेन्स्ट वर्क डन करण्याचा प्रयत्न करतोय. बरं हे जाऊ द्या, तुम्ही लहानपणी असं रिन साबण घेतलं असेल आणि त्याला असं असं करून फुगा आपण असं फुगवतो बघा, तसा मोठा फुगा होतो. पण जेव्हा तुम्ही ब्लो करणं बंद करता, हवा देणं बंद करता, तेव्हा ते परत छोटा होऊन जातोय. काय? कारण त्याची टेंडन्सी असते सरफेस एरिया कमी करण्याची. I hope this is clear, बरोबर? मग हे सगळं इथे लिहून घ्यायचं proper, explain the I know construction and the process इथे लिहून घ्यायचं है ना. एक्सप्लेन कंस्ट्रक्शन अँड प्रोसेस, काहीच नाही, सिंपल आहे. प्रोसेसमध्ये काय एक्सप्लेन करायचं आणि कन्स्ट्रक्शनमध्ये काय एक्सप्लेन करायचं. Let's take a frame A B C D, dip it down in the soap solution so that the surface film can be formed in between that four, uh, arms. Okay, now मग काय करायचं, move A C to B dash C dash, and for this we need to do work, right? Now what is the work? What is the work? Work dW is equals to काय होणार आहे, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट. मी इथे dx करून घेतोय, म्हणजे सपोज करा की हे जे मूव्ह केलं आहे ते dx नी मूव्ह केलं आहे. Suppose this is what dx, खूपच छोटा आहे तो दोघांमधला अंतर dx नी मूव्ह केलेला आहे, राईट. आता मला माहिती आहे force due to surface tension काय असतो. Force due to surface tension क्या होता है बच्चा, कौन बताएगा मुझे? Force due to surface tension T is equal to what, F by L. तो देयरफॉर जो भी यहाँ पे F वर्क कर रहा है वो कितना होगा, T इंटू L. अभी L बोले तो क्या हो जाएगा, ये वाली लेंथ, बराबर है, लेकिन ये लेंथ एक ही साइड नहीं होगी, दोनों साइड होगी, इसलिए यहाँ पे होगा टू एल, राइट। तो देयरफॉर मैं इसी डी डब्ल्यू को यहाँ पे लिख सकता हूं, डी डब्ल्यू को यहाँ पे लिख सकता हूं कितना, एफ डैश, ये, ये जो मेरा एफ डैश है वो कितना है तुम्हारा, T into twice L into D X. आई बात ध्यान में। अब ये twice L into D X, L into D X ये क्या हो जाएगा, एरिया, यानी ये साइड का एरिया और वो साइड का भी एरिया के लिए टू हो जाएगा। सो देयरफॉर जो भी वर्क डन है डी डब्ल्यू या फिर डब्ल्यू मैं डायरेक्टली लिख दूं, that is equal to what, T into D A, है ना। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है बेटा कि जो भी आपने वर्क डन किया that is equal to T into D A. इसी को हम कैसे लिख सकते हैं थोड़ा सा अच्छे से कि surface energy is equal to two times, sorry not two times, it's surface tension. मैं लिख दूं क्या ऐसे, चलो लिख ही देता हूं पूरा का पूरा। Surface tension into change in surface area.
ठीक है, surface tension, surface energy is equals to what, surface tension into change in the surface area. यानी मैं E is equals to यहां पे लिख सकता हूं T into D A या फिर डेल A, ऐसा मैं लिख सकता हूं। So that is the expression for the same. अब कभी-कभी इसके साथ एक आध आपको क्वेश्चन पूछ देता है कि यार इतना सरफेस एरिया पहले था, बाद में इतना सरफेस एरिया है, तो कैसे निकालोगे, है ना। तो एक्चुअली ये यहां तक जो है, ये यहां तक जो क्वेश्चन है, ये आपको मान लो दो से तीन मार्क के लिए पूछेगा और एक हाथ क्वेश्चन दे देगा दो मार्क के लिए। तो दो मार्क के लिए यहां पे एक हाथ क्वेश्चन मैं कैसे बता सकता हूं कि फॉर एग्जांपल ले लो कि एक, अ, बबल वाले क्वेश्चंस बहुत पूछते हैं कि एक बबल है, ठीक है ना, उसको एक बड़ा बबल है, उसका रेडियस समझो कैपिटल आर है, और उसको ब्रेक करके हमने छोटे-छोटे सत्ताईस बबल्स बना दिए जिसका रेडियस डेफिनेटली स्मॉल आर है, तो उसमें सरफेस एनर्जी का क्या होगा, ऐसे आपको क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं? तो ये और वो, ये पूरे चैप्टर में आपको सरफेस टेंशन और सरफेस एनर्जी पे बहुत क्वेश्चंस आज तक पूछे गए हैं और इसलिए डेलिबरेटली मैंने ये चीज ली हुई है, ठीक है। तो यहां तक आप दो से तीन मार्क के लिए आराम से कवर कर सकते हो और साथ में एक हाथ वो बबल का क्वेश्चन या फिर एक फ्रेम का क्वेश्चन अगर हम ले लेंगे तो अपने को मिल जाएगा। चलो अगर मैं एग्जाम्पल यहां पे लेके बता दूं, ठीक है, वही फ्रेम वाला अगर मैं यहां पे एग्जाम्पल ले लूं, सपोज करो कि, अ, जो इनिशियल फ्रेम है उसकी जो भी लेंथ और ब्रेड्थ है, है ना, जो लेंथ है सपोज करो टेन, अ, सेंटीमीटर की है और जो ब्रेड्थ है वो सपोज करो पांच सेंटीमीटर की है, है ना। अगर मैं यहां पे ले लूं example, if, uh, length is equals to ten centimetre and breadth B is equals to what, five centimetre, और चेंज इन द ब्रेड्थ यानी डेल बी अगर मैं ले लूं that is equals to one centimetre, है ना, तो यहाँ पे चेंज इन एरिया जो मिलेगा वो मुझे कैसा मिलेगा, दिस लेंथ इनटू ब्रेड्थ, और ये चेंज अगर कर दिया यानी मैंने उसको बढ़ा दिया, यानी फिर लैटरल लेंथ पकड़ लो, डेल बी पकड़ने से अच्छा मैं अगर बी डैश यहाँ पे पकड़ लेता हूं कि next B is equal to मान लो सिक्स सेंटीमीटर है, तो हमने क्या किया वन सेंटीमीटर से बढ़ा दिया, तो चेंज इन द एरिया कितना हो जाएगा, ten into one that is what ten centimetre square हो जाएगा। उसको मीटर स्क्वायर में मल-, अ, कन-, कन्वर्ट कर देना और मल्टीप्लाई बाय सरफेस टेंशन कर देना, आपको आंसर मिल जाएगा। ठीक है, कुछ इस तरीके से क्वेश्चन पूछते हैं और आपको उसी तरीके से उसको सॉल्व करना है। Next is the question on thermodynamics. ठीक है, हर एक चैप्टर से ऑलमोस्ट वन वन क्वेश्चन हम देखेंगे, कहीं लगता है तो दो देखेंगे, लेकिन अभी तो हाल फिलहाल वही करेंगे। ठीक है, state first law of thermodynamics and derive the relation between change in the internal energy, work done and heat.
बढ़िया क्वेश्चन है, चार मार्क के लिए आपको ये बहुत अच्छे से लिखते आता है, है ना। State first law of thermodynamics, आपको पहला लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स बताना है और derive the relation between the change in the internal energy, work done and heat. अब आपको बहुत अच्छे से पता है बेटा क्या कि इसके लिए मुझे सबसे पहले तो डायग्राम निकालनी पड़ेगी कि सपोज करो ये है तुम्हारा कंटेनर और ये है उसमें लगा हुआ पिस्टन, ठीक है। इसको कुछ इस तरीके से मैं यहां पे लगा देता हूं, ठीक है। I hope this is clear. और इसके अंदर मैं थोड़ी सी पहले यहां पे गैस डाल देता हूं कुछ इस तरीके से, ठीक है। आपको दिख रहा है? यस, डेफिनेटली दिख रहा है। उसके बाद मैं यहाँ पे थोड़ी सी, अ, सोर्स ऑफ ये लगा दूं, क्या बोलते हैं, हीट। मैं यहाँ पे लिख दूं दैट इज हीट, है ना। ये दी हुई जो हीट है वो मैं यहाँ पे नीचे लिख दिया हूं, ठीक है। अब कैसा करेंगे, what is the first law, what is the first law of thermodynamics, इसको कैसे एक्सप्लेन करेंगे आप? जीरोथ लॉ तो आपको पता है। What is the first law, कि जो भी हम एनर्जी देते हैं, है ना, जो भी हम क्या करते हैं बेटा, एनर्जी देते हैं, किसको, सिस्टम को एनर्जी देते हैं, तो वो दो चीजों के लिए यूज होती है। पहला होता है क्या बेटा, कि उस एनर्जी से आप उसका इंटरनल एनर्जी बढ़ाओगे और दूसरा वर्क डन करोगे ऑन द सराउंडिंग। कुछ इस तरीके से हम फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स यहां पे बोलते हैं, राइट। ओके, तो क्या लिखोगे, अ, फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स में? ये तो हमने उसका एक फाइनल ये बता दिया, क्या बता दिया कि जो भी हम एनर्जी देंगे वो दो पर्पस के लिए यूज होगा। पहला होगा क्या कि आपका इंटरनल एनर्जी चेंज होगा और दूसरा जो है वो वर्क डन होगा। लेकिन इन अ नटशेल ये सारी चीजों का एक ओवरव्यू क्या बोलता है बेटा, मैं यहां पे स्टेटमेंट लिख दूं, स्टेटमेंट, ठीक है, स्टेटमेंट मैं यहां पे लिख दूं, क्या बोलता है statement, the total energy of a closed system is neither lost nor gained, but it can be transferred from one form to another form. आप ऐसा लिख सकते हो, ठीक है ना, स्टेटमेंट के तौर पे, the total energy, okay, the total energy of a closed system The total energy of a closed system, uh, is neither loss or gained. और ये लिखने से अच्छा मैं लिख सकता हूं the total energy of a closed system is constant, है ना, सिंपल लैंग्वेज में is constant, but it can be transferred, but it can be transferred from one form to another, from one form to another. ठीक है, तो ये हो गया आपका स्टेटमेंट बेटा। ठीक है, स्टेटमेंट निकालना है, डायग्राम निकालना है। अब बोलता है derive the relation between the change in the internal energy and the work done and the heat. चलो करेंगे अपन उसमें। ठीक है, तो यहाँ पे आप पहले ऐसा लिख सकते हो क्या कि जब भी देखो ये मैं कंटेनर को अभी हीट कर रहा हूं, ठीक है, और मान लो यहाँ पे वॉल्यूम मैं कांस्टेंट रख रहा हूं, है ना, यानी मैं पिस्टन को होल्ड करके रखा हूं, वो ऊपर नीचे नहीं जा पाएगा। ठीक है, तो जब मैं पिस्टन को होल्ड करके रख रहा हूं, पहला केस बता रहा हूं, और यहां से हीट दे रहा हूं, तो डेफिनेटली वॉल्यूम बढ़ेगा नहीं, तो पिस्टन का डिस्प्लेसमेंट होगा नहीं, तो यहाँ पे वर्क डन होगा नहीं। तो यहाँ पे सिर्फ क्या होगा, जो भी आप एनर्जी दोगे वो डायरेक्टली कन्वर्ट होगा क्या, इन द इंटरनल एनर्जी। तो पहला केस क्या बोलेगा, हम यहाँ पे पहला केस क्या लिख सकते हैं कि व्हेन हीट इज सप्लाइड, है ना, when heat is supplied at constant volume, है ना, कांस्टेंट वॉल्यूम पे अगर मैं हीट सप्लाई करता हूं तो क्या होगा बेटा, जो भी तुम्हारा एनर्जी है Q, वो डायरेक्टली कन्वर्ट होगा क्या तुम्हारे इंटरनल एनर्जी में, यानी जो भी आप हीट सप्लाई करोगे that will be what is equal to change in the internal energy, है ना। तो मैं यहां पे थ्योरेटिकली लिख दूं कि अगर ऐसा होगा कि when heat is supplied at constant volume then no work is done and hence all heat is converted to किसमें कन्वर्ट होता है बेटा? All heat is converted to internal energy. यानी इस केस में सिस्टम जो है वो हीट क्या कर रही है बेटा, गेन कर रही है। सो देयरफॉर मैं यहां पे लिख सकता हूं जो भी क्यू है वो क्या होगा तुम्हारा, चेंज इन इंटरनल एनर्जी। ठीक है, तो ये हो गया तुम्हारा पहला एक अजम्पशन या फिर पहला केस बोलेंगे अजम्पशन से। अच्छा ठीक है, फिर दूसरा यहां पे क्या आएगा, दूसरा यहां पे क्या आएगा? अब मैं क्या करूंगा बेटा कि हम मैं एनर्जी कुछ नहीं दूंगा, जो भी है एनर्जी जैसे का वैसा है, है ना। यानी अगर मैं ये वापस से इस सिस्टम में आने की कोशिश करूंगा तो मैं अभी क्या किया हूं, ये हीट इसको दिया नहीं हूं। ठीक है, जो भी चीज है इसकी क्या है, वो आपकी एक इंटरनल एनर्जी है और इसका एक पर्टिकुलर वॉल्यूम है। उस केस में अगर मैं वॉल्यूम को एक्सपांड करता हूं बिना हीट दिए तो क्या होगा, जो भी वर्क डन होगा वो क्या रहेगा तुम्हारा, इंटरनल एनर्जी चेंज होगा। यानी ही पहले मान लो कुछ इंटरनल एनर्जी होगी, उससे कुछ एनर्जी निकाल के मैंने वर्क डन कर लिया, तो डेफिनेटली जो भी मेरा वर्क डन रहेगा या फिर जो भी मेरा इंटरनल एनर्जी, इंटरनल एनर्जी रहेगा वो negative of the work done रहेगा। तो मैं वही यहां पे लिख रहा हूं क्या कि व्हेन गैस एक्सपांड्स और सिस्टम एक्सपांड्स आप लिख सकते हो, when gas expands without consuming heat, ठीक है, when gas expands without consuming heat then some internal energy is used to do work, है ना। जो भी इंटरनल एनर्जी है वो वर्क करने के लिए यूज होगी। देयरफॉर जो भी तुम्हारा इंटरनल एनर्जी रहेगा ये केस में रहेगा माइनस डब्ल्यू। बात समझ में आई? I hope this is clear. अभी क्या करेंगे, इन दोनों इक्वेशन को सम अप करेंगे, ठीक है, इन दोनों इक्वेशन को मैं सम अप करेंगे और क्या होगा देखो, अगर आप ढंग से देखोगे तो क्या होगा, पहले केस में मैंने क्या किया था बेटा, हीट दिया, वॉल्यूम कांस्टेंट रखा, तो जितना भी हीट था वो किसमें कन्वर्ट हो गया बेटा, इंटरनल एनर्जी में कन्वर्ट हो गया। बाद में मैंने क्या किया, हीट देना बंद कर दिया और इसको एक्सपांड किया बिना हीट दिए, तो डेफिनेटली जो भी तुम्हारा इंटरनल एनर्जी है उसका कुछ पोर्शन जो है वो किसमें जाएगा, वर्क डन में जाएगा। बात समझ में आ रहा है? तो अगर मैं इन दोनों को सम अप करता हूं, है ना, इन दोनों को मैं सम अप कर, करता हूं, सॉरी, Summing up above two points, above बोले तो इसके पीछे की साइड का, ठीक है, summing, summing up about two points, तो क्या होगा बेटा, मुझे ये मिलता है कि जो भी मैं हीट सप्लाई करता हूँ that is equals to what, del U minus W. इसका मतलब यही है, सिस्टम को अगर आप हीट दोगे और उसको फ्री छोड़ दोगे कि पिस्टन भी ऊपर नीचे मूव हो सकता है, तो क्या होगा, कुछ जो आपने हीट दी that is converted into change in the internal energy, और कुछ जो, अ, हीट होगा that is you know use for doing the work. I hope this is clear, right? So this is the expression for the first law of thermodynamics. आपको स्टेटमेंट लिखना है, आपको डायग्राम निकालनी है, डायग्राम को भी थोड़ा सा एक्सप्लेन करना है, ठीक है, छोड़ना नहीं है। उसके बाद वो दो स्टेटमेंट लिखने हैं, दो स्टेटमेंट से आपको ये दो एक्सप्रेशन रखने हैं सामने और उसके साथ समिंग अप करके आपको ये लिखना है। So that is all about what your first law of thermodynamics. Then another one is what, the oscillation, ठीक है। Next chapter is what, the oscillation. Let's see क्या क्वेश्चन है। Using differential equation of linear SHM, obtain an expression for acceleration, velocity and displacement of simple harmonic motion. बहुत ही, बहुत ही, बहुत ही फेमस क्वेश्चन है ये। क्वेश्चंस तो ऐसे पकड़ लो कि आए गए, अगर मान लो नहीं कुछ उनको देना है तो ये दे ही दे देते पकड़ के, है ना। ऐसा कुछ सोचना नहीं पड़ता है ये क्वेश्चन के लिए। आपको जो है इसको बहुत अच्छे से करके रखना पड़ेगा बेटा, क्योंकि ये कभी भी पूछ सकते हैं, राइट। <clears throat> चलो तो देखते हैं इसको कैसे अटेंड किया जाता है। आपको पता है डिफरेंशियल इक्वेशन ऑफ एसएचएम क्या होता है, है ना। आप सबसे पहले डिफरेंशियल इक्वेशन ऑफ एसएचएम लिखोगे, डीआईबी होगा using differential equation of SHM. तो मैं लिख दूँ यहाँ पे क्या होता है differential equation, d square x upon d t square plus omega square x is equals to zero. तो that is what your differential equation of SHM. मैं यहाँ पे लिख दूँ, this is what differential equation of SHM. I hope this is clear. अभी एक एक करेंगे अपन, है ना। Obtain an expression for acceleration, velocity and displacement of simple harmonic motion. तो ये पहला पार्ट हो गया, समझ लो आप, ठीक है। दूसरा पार्ट क्या है, यानी ये तो मैंने लिख दिया, इसमें अभी सबसे पहले ए लिखेंगे फॉर एक्सेलरेशन, ठीक है। कैसे होगा, इस d square x upon d t square को मैं एक्सेलरेशन भी करके लिख सकता हूं, क्योंकि बेसिकली ये यही फॉर्मूला होता है, d square x upon d t square is nothing but the expression for acceleration. So a plus omega square x is equals to 0 and therefore a is equals to minus omega square x. So this is the expression for what your acceleration. लिखना आपने ऐसा, है ना, आपने लिखना the differential equation of SHM is given as this.
Then for acceleration और then for the first part आप, आप जो है वो कुछ ऐसा लिखोगे कि d square x upon d t square, you know like this. फिर मैं सेकंड पार्ट लूंगा, अभी ये तो हो गया मेरा किसका, एक्सेलरेशन का। अभी सेकंड पार्ट में लिखूंगा फॉर व्हाट, वेलोसिटी। वेलोसिटी का कैसे लिखेंगे अपन, देखो डी स्क्वायर एक्स वही लेंगे अपने expression, d square x upon d t square plus omega square x is equals to मैं लूंगा यहां पे जीरो। ठीक है, लेने के बाद ये d square x upon d t square को मैं ऐसा लिख सकता हूं ना कि d v by d t, मैं ऐसा भी लिख सकता हूं इसको, क्योंकि d x upon d t तो v होता है और उसका स्क्वायर है, तो मैं इसको सीधा लिख सकता हूं क्या, d v upon d t is equal to minus omega square x. क्या मैं लिख सकता हूं? यस, मैं बिल्कुल लिख सकता हूं। ठीक है, सामने चलेंगे। देयरफॉर उसमें थोड़ा सा मैं अरेंजमेंट करूंगा कि that is d v by d x into d x by d t. ठीक है ना, d v by d t को मैंने क्या किया है, थोड़ा सा चेंज किया है। यहां पे डी एक्स डी एक्स ये दोनों जो क्या हो जाता है, कैंसिल हो जाता है। That is equal to minus omega square x. Okay, अब dx बाई dt यानी तुम्हारा v हो जाता है, तो ये एक्सप्रेशन वापस से ऐसा हो जाता है v dv upon, uh, this v dv upon dx that is equal to minus omega square x. अब ये dx को उधर लेके जाऊंगा तो क्या मिलेगा मुझे, v dv that is equal to minus omega square x into dx, बराबर। अब इंटीग्रेटिंग बोथ द साइड्स, दोनों साइड से इंटीग्रेशन करना पड़ेगा मुझे। Therefore integration of v dv is equal to minus बाहर निकाल लेता हूं मैं, integration of omega square x into dx, right. अब इसको सॉल्व करेंगे हम, है ना। अभी हम v निकाल रहे हैं, अभी तक हमारा v निकलने का है, ठीक है, तो हम अभी v निकाल रहे हैं। तो देयरफॉर क्या रहेगा, v square upon two that is equal to, ये आ जाएगा आपका minus omega square x square upon two plus आ जाएगा आपका c, where c is what, constant of integration. अब मुझे c की वैल्यू यहां पे निकालना जरूरी है, बराबर है। तो आप सपोज करना कि एक कोई भी SHM है जो दो यू नो एक्सट्रीम एंड के बीच में परफॉर्म हो रहा है, तो आपको पता है जब भी पार्टिकल मीन पोजीशन से गुजरता है, so this is your mean position, this is your extreme position, okay. जब भी पार्टिकल मीन पोजीशन से गुजरता है तो उसकी वेलोसिटी जो है वो मैक्सिमम होती है, और जब भी वो एक्सट्रीम पोजीशन पे होता है तब उसकी वेलोसिटी जीरो होती है। तो मैं यहां पे लिख दूं फॉर पार्टिकल परफॉर्मिंग SHM, है ना, for particle performing SHM, V is equals to 0 at extreme position, है ना। और एक्सट्रीम पोजीशन पे जो भी डिस्प्लेसमेंट होता है वो कितना होता है बेटा, ए होता है, दैट इज द एम्पलीट्यूड, है ना। तो मैं कैसा लिखूंगा इसको, है ना, मैं ऐसा लिख सकता हूं, therefore at x is equals to capital A, v is equals to 0. Now I am putting this thing over here, तो v is equals to 0 हो जाएगा। So 0 is equals to, इसमें अगर मैं पुट अप करूंगा 0 is equals to minus omega square x बोले तो क्या a square divided by 2 plus c, तो c का एक्सप्रेशन मुझे यहाँ पे मिल जाता है omega square a square by 2, right. अब मैं इसी की वैल्यू जो है ये c में मैं पुटअप करूंगा तो मुझे एक्सप्रेशन क्या मिलता है बेटा, therefore v square by 2 that is equals to minus omega square x square by 2 plus omega square a square by 2. I hope this is clear, बराबर। अब देखो यहां से 2 2 तो हट जाता है, तो मैं सीधा सीधा लिख सकता हूं यहाँ पे v square is equal to क्या मिलता है मुझे, मैं ओमेगा स्क्वायर बाहर कांस्टेंट निकाल लेता हूं तो a square minus x square ऐसा एक्सप्रेशन मुझे यहाँ पे मिलता है, बराबर। Therefore, therefore v is equal to क्या लिखूंगा मैं, plus minus omega under root of a square minus x square is your answer. So this is what the expression for velocity. आप आपने लिखना, this is what the expression for velocity, छोड़ना नहीं है, ठीक है। जैसे यहाँ पे कहा गया था हमने, this is the expression for acceleration यहाँ पे नीचे लिखा था, यानी मैंने नहीं लिखा हूं, आपको बोला था लिखने के लिए, ठीक है, वैसे ही वहां पे भी लिखना है बेटा, ठीक है ना। तो आप बोलोगे सर आपने तो लिखा नहीं और हमको बोल रहे हो लिखने के लिए, हाँ ऐसा नहीं, ठीक है बेटा। ये बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, इसको छोड़ना नहीं है बेटा, ठीक है। चलो फिर नेक्स्ट चलते हैं, हमारा आखिरी बचता है क्या, डिस्प्लेसमेंट के लिए हमको इक्वेशन निकालना है। तो कैसे निकालेंगे डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन, तो मैं यहां पे लिख दूं सी फॉर व्हाट, डिस्प्लेसमेंट, है ना। अब डिस्प्लेसमेंट के लिए मैं एक्सप्रेशन निकालूंगा, तो कैसे, अभी देखो ये v जो है, ये v को मैं ऐसा लिख सकता हूं क्या, dx upon dt, है ना। तो that is equal to plus minus omega under root of a square minus x square. क्या मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं? हाँ, मैं बिल्कुल इसको ऐसा लिख सकता हूं। अब मैं क्या करूंगा बेटा, ये चीज इधर लेके आऊंगा और dt को उधर लेके जाऊंगा और सिर्फ प्लस वाली चीज जो है वो, अ, इमेजिन करूंगा। So it is dx upon under root of a square minus x square, okay, that is equal to omega into dt, है ना। अब क्या करूंगा मैं, अब मैं इसको इंटीग्रेट करूंगा, integrating both sides, therefore integration of dx upon under root of a square minus x square is equals to क्या आएगा, ओमेगा dt। क्या आएगा बेटा आपका, ओमेगा dt आएगा, बराबर, not omega dt, integration of omega dt, right. चलो अब इसको सॉल्व करेंगे, तो इसको सॉल्व करोगे तो आपको मिलेगा sine inverse of x by a, ठीक है, and that is equals to what, omega t plus phi, where phi is what, the constant of integration. अब इनवर्स है तो मैं डायरेक्ट साइन का हटा देता हूं, therefore x by a is equals to क्या लूंगा मैं, this is sine inverse of, तो दोनों साइड से साइन लगा दूंगा मैं, तो ये क्या मिलेगा आपको, sine omega t plus phi आपको यहाँ पे मिलेगा, and therefore x is equals to a sine omega t plus phi. So this is the expression for the displacement of a particle performing SHM. I hope this is clear, है ना। अभी आपको एक आइडिया आ गई है कि किस तरीके से हमको सॉल्व करना है। तो प्रॉपर प्रेजेंटेशन करना है, प्रॉपर डायग्राम निकालना है और उसी के साथ साथ बेटा क्या करना है, हमको उसके आंसर्स भी लिखने हैं, राइट। चलो सामने चलेंगे, सुपरपोजिशन ऑफ वेव्स। अभी सुपरपोजिशन ऑफ वेव्स में देखो बेटा, कंपोजिशन ऑफ एसएचएम ये आपको करना ही करना है। कंपोजिशन अगर आप, आप, अ, कंपोजिशन ऑफ एसएचएम अगर आपने कर लिया, ठीक है, तो उसी के साथ साथ आपको क्या बोलेंगे, सुपरपोजिशन ऑफ वेव्स का बीट फॉर्मेशन है, फिर स्टेशनरी वेव का फॉर्मेशन है, ये तीनों चारों जो भी आपके, अ, क्या बोलते हैं डेरिवेशन वहां पे क्लियर होता है। तो कंपोजिशन ऑफ एसएचएम आपको छोड़ना नहीं है। मैंने वो 2-3 मार्क्स में भी आपको टिक मार्क करवा के दिया था। तो आज थोड़ा सा कुछ उससे हटके क्वेश्चंस यहाँ पे अपन देखेंगे, क्या कि state and verify the laws of vibrating strings using sonometer. देखो आता सभी को है, लिखोगे कैसे, है ना। अगर मान लो ये क्वेश्चन आपको 4 मार्क के लिए आ जाता है तो इसको कैसे, अ, अटेम्प्ट करोगे ये आपको बताना है, ये आपको यहाँ पे समझा के बताना है, राइट। ओके, तो सुपरपोजिशन ऑफ वेव्स में देखेंगे बेटा क्या क्वेश्चन है, state and verify the laws of vibrating string using sonometer. ठीक है, देखते हैं अपन क्या चीज है यहाँ पे। आपको पता है जो भी फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला होता है वो कैसे दिया जाता है बेटा हमको, फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला हमको दिया जाता है Frequency is equals to one upon twice L under root T by M, है ना। ऐसा फॉर्मूला हमको दिया जाता है और इससे हमको ये बताना पड़ता है कि सोनोमीटर एक्सपेरिमेंट के साथ हम इसको कैसे, अ, यू नो वेरीफाई कर सकते हैं, राइट। तो आपको पता है बेटा सोनोमीटर जो होता है वो कुछ इस तरीके से दिखता है आपको, ठीक है। आप हल्की सी उसके एक डायग्राम भी बना सकते हो एग्जाम में, नॉट एन इशू। तो सपोज करो this is the sonometer, okay. मैं इसको वापस से यहाँ पे एक और ये ऐसा बना दूंगा उसके लिए, ताकि यहाँ पे एक चीज़ ढंग से दिखे मुझे, ठीक है। आ, एक सेकेंड बेटा, थोड़ा सा ये यहाँ पे कम ज़्यादा, तो दैट इज दिस, ये एक और ये ऐसा, है ना। यहाँ पे एक ऐसा बोर्ड टाइप आप बना सकते हो, ठीक है। और, अ, इसके ऊपर जो है आप कुछ इस तरीके से वो उसके जो ब्रिज है वो आप बना सकते हो। This is the first one and this is the second one, ठीक है। और इस ब्रिज से जो है आप एक वायर पास कर देना, ठीक है। वो ऑब्वियसली यहाँ पे हुक से लग के यहाँ पे गया होगा और यहाँ से यहाँ गया होगा और यहाँ से जो है वो नीचे एक क्या बोलेंगे एक वेट के लिए जो है बेटा वो नीचे आता है, ठीक है। और इसके ऊपर जो है वो हम एक छोटा सा पेपर का एक टुकड़ा रख देंगे कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो ये हो गया क्या आपका एक सोनोमीटर का, अ, अरेंजमेंट, मैं बा-, बात करूंगा उसकी, ठीक है। और एक सेकेंड, हम्म, कुछ इस तरीके से, ठीक है। अब मुझे इसको क्या करना है, इसके जो भी लॉज है उसको वेरीफाई करने हैं। तो इसके अलग-अलग लॉज है, है ना। सबसे पहले तो मैं इसको आपका, आपको इसके लॉ बता दूंगा। तो जो पहला लॉ है, हम क्या करेंगे उसमें टेंशन और मास पर यूनिट लेंथ जो है वो कांस्टेंट रखेंगे। सी अभी ये सब ये लिखने के बाद ऐसा सबसे पहले तो ये लिखने, लिखने का कि the, uh, expression for the frequency is, uh, that n is equals to 1 upon twice L under root T by M, where n is the frequency, ठीक है, मैं लिख दूं यहाँ पे where n is what the frequency.
Okay, uh, L is what? Length of vibrating string. Okay, उसके बाद T जो है that is what? Tension in the string. ठीक है, और M जो है that is mass per unit length of the string. मैं कहीं यही एडजस्ट कर लूँ क्या? चलो कोई बात नहीं, मैं इधर भी एडजस्ट कर सकता हूँ। ठीक है, तो here M is what? Mass per unit length, ठीक है, ऑफ स्ट्रिंग। आपने ऐसा लिखना है और बताना है। ठीक है, तो अभी जो है वो अलग-अलग लॉज है, यानी लॉज एंड इन द सेंस कैसा, पहला लॉ फ्रीक्वेंसी और लेंथ के बीच में होता है, दूसरा फ्रीक्वेंसी और टेंशन के बीच में होता है, और तीसरा फ्रीक्वेंसी और एम के बीच में होता है। वहां पे आप डेंसिटी भी कर सकते हो और रेडियस से भी आप वहां पे लगा सकते हो। तो मैं बेसिकली यहाँ पे तीन करूंगा, है ना। State and verify the laws of vibrating string. तो पहला लॉ क्या है, मैं यहाँ पे लिख दूं फर्स्ट लॉ, ठीक है ना, फर्स्ट लॉ मैं यहाँ पे लिख दूं। फर्स्ट लॉ क्या है बेटा? फर्स्ट लॉ कि अगर, अगर आप tension and mass per unit length constant रखते हो, if T and M are constant, okay, constant, then जो भी आपका फ्रीक्वेंसी होगा वो inversely proportional to the vibrating length होगा, है ना। ये हो गया आपका पहला लॉ। अगर इसको मैं थोड़ा सा और यहां पे एक्सटेंड करूं तो वो कैसे होगा? Therefore n into L is equals to what? Constant, ठीक है। और देयरफॉर मैं ऐसा लिख सकता हूं कि n one L one is equals to N two L two is equals to क्या रहेगा बेटा? कांस्टेंट, है ना। तो ये हो गया आपका पहला लॉ। कुछ इस तरीके से आपको लिखना पड़ेगा। आप उसको देख सकते हो, आप डायरेक्ट लिखोगे the formula for the frequency of the string is given by the expression n is equals to one upon twice L under root T by N. सबके जो भी नोटेशन है वो लिखेंगे हम, हल्का सा डायग्राम बनाएंगे हम, फर्स्ट लॉ वहां पे लिखेंगे हम, ठीक है। फर्स्ट लॉ क्या है? If T and M are constant then the frequency is inversely proportional to L, और अगर उसी को सॉल्व करूंगा तो मुझे ये चीज मिल जाती है, राइट। फिर मैं क्या करूंगा, सेकंड लॉ लूंगा बेटा, है ना, सेकंड लॉ।
क्या है सेकेंड लॉ बताओ? अभी क्या करूंगा मैं? If length and mass per unit length is constant, okay, then frequency जो है वो directly proportional to root of T होती है, यानी frequency is proportional to what? Root of the tension in the string. Therefore it also applies that, कैसे लिखूंगा मैं? N upon root of T is equal to हो जाता है आपका कांस्टेंट, राइट? एंड देयरफॉर मैं इसको लिख सकता हूं कैसा? Therefore n1 upon root of T1 is equals to n2 upon root of T2 is equals to constant. I hope this is clear. Fine. That is what your law of tension. पहला जो था वो क्या था? लॉ ऑफ लेंथ था, है ना? सॉरी, पहला जो था ये क्या था? First law is what? Law of length. मैं इसको लिख सकता हूं वहां पे, that is what? Law of length. First law is what? Law of length. ठीक है। दूसरा जो लॉ है वो क्या था बेटा? लॉ ऑफ टेंशन। ठीक है। अभी तीसरा जो है वो हम उसी लाइन में लिख सकते हैं। कैसे लिखेंगे उसी लाइन में उसको? ओके, तीसरा जो लॉ है कैसे लिखेंगे हम इसको? थर्ड लॉ, जिसे मैं यहां पे लिख दूंगा। What is this? This is what third law, है ना? थर्ड लॉ को कैसे लिखूंगा बेटा? That is what? Law of linear density, है ना? What is this? Law of linear density, यानी रो की बात करूंगा मैं, ठीक है। तो यहां पे कैसे लिखूंगा मैं? यहां पे सीधा लिखूंगा if T and L is constant, है ना, तो जो भी मेरा फ्रीक्वेंसी होगा वो क्या रहेगा? Inversely proportional to the root of M. M क्या है बेटा? मास पर यूनिट लेंथ, यानी कैपिटल एम बाई एल है, ठीक है। तो चलो मैं इसी को थोड़ा सा और सॉल्व करने की कोशिश करता हूँ, देखते हैं क्या मिलता है मुझे यहाँ पे, ठीक है। एक छोटा सा मैं यहाँ पे डब्बा बना देता हूँ अलग से कि M is nothing but what? Capital M by L, okay. Density जो होता है वो होता है तुम्हारा मास अपॉन वॉल्यूम, तो देयरफॉर मास इज इक्वल्स टू बन जाता है क्या आपका? वॉल्यूम इनटू डेंसिटी, राइट। बस मैं वही यहाँ पे वैल्यू पुटअप करूंगा। तो देयरफॉर N is proportional to 1 upon, ये मास पर यूनिट लेंथ यानी क्या, capital M by L, but M यानी क्या, V into रो, ठीक है बेटा। तो that is under root of, uh, capital M के जगह, सॉरी, वॉल्यूम, वॉल्यूम कितना होगा, अभी ये, uh, स्ट्रिंग की बात चल रही है तो वॉल्यूम होगा तुम्हारा पाई आर स्क्वायर एच, ये तो वॉल्यूम हो जाता है, यानी ये एल हो जाएगा। तो pi r square L will be the volume, okay, and this is the density, okay, divided by क्या आ रहा है आपका, लेंथ आ रहा है। नाउ सी लेंथ, लेंथ यहाँ पे कैंसिल हो जाता है और रेडियस को अगर अपन ने सेम रखा वहीं पे तो मुझे क्या मिल जाता है, frequency is proportional to, sorry, uh, inversely proportional to the root of density, है ना। और अगर मैं रेडियस की बात करूं तो it also implies that n is proportional to, inversely proportional to what, uh, radius. So it is inversely proportional to the root of density and inversely proportional to what, radius. So that is what the law of linear density, right? तो इससे आप क्या लिख सकते हो बेटा, इससे क्या लिख सकते हो कि therefore it implies, है ना, मैं यहां पे इसी को लिख सकता हूं, it implies n1 into rho 1 that is equals to n2 into root of rho 2 is equals to यहां पे हो जाएगा कांस्टेंट, ठीक है। उसी तरीके से ये क्या इंप्लाई करेगा आपका, that is N one R one is equals to N two R two is equals to क्या आएगा तुम्हारा बेटा, कांस्टेंट, है ना। तो कुछ इस तरीके से आपको ये वाला क्वेश्चन जो है एग्जाम में सॉल्व करना होता है। तो यू कैन सी कुछ इस तरीके से आपको प्रेजेंट करना है, ठीक है। अब इसमें बहुत सा जो थ्योरी पार्ट है जो हमको लिखना पड़ता है वो मैंने यहाँ पे नहीं लिखा हूं, तो आप उसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करोगे। मैंने कहा था कि expression for the frequency is this and you have to write like up to this. First law क्या होता है, लॉ ऑफ लेंथ होता है। उसमें हम ये बताएंगे कि अगर हम if the tension in the string and the mass is constant and if we perform the experiment for different values of length then the frequency is inversely proportional to length, ऐसा लिखना है। It implies that this. Second law is the law of tension. ये क्या बोलता है, if the mass per unit length and the length of the string is constant and if you perform experiments for what different tension then frequency is proportional to the what root of, uh, tension. So this is the constant and this implies this. उसी तरीके से हम थर्ड लॉ लिखेंगे और हमारा आंसर निकालेंगे। Fine, so I hope this is clear. सामने चलेंगे, इसको हटा देंगे, ठीक है, जो काम का नहीं है। Now kinetic theory of gases and radiation के बारे में थोड़ा सा देखेंगे। इसमें क्वेश्चन है बेटा derive Mayer's relation. Mayer's relation के बारे में आपको यहां पे डिराइव करना है। अभी मेयर्स रिलेशन क्या होता है ये तो आपको पता है। What is Mayer's relation?
Cp minus Cv is equals to what R, that is your Mayer's relation. मैं यहाँ पे लिख दूं, पहले ही लिख दूं, that is Cp minus Cv that is equals to what R, that is the Mayer's relation. अभी ये रिलेशन मुझे एक्सप्लेन करना है चार मार्क के लिए, तो मैं सेम क्या करूंगा, वही डायग्राम निकालूंगा एक, ठीक है। डायग्राम में बनाऊंगा थोड़ा सा पिस्टन, ओके, और कुछ इस तरीके से, ठीक है, मैं यहां पे इसको बना दूंगा, फाइन। अब जो है मैं इसमें वन मोल ऑफ गैस डालूंगा, कितना, वन मोल ऑफ गैस। तो पहले तो डायग्राम तो बनानी ही पड़ेगी मुझे, ठीक है। थोड़ा आराम से समझ लो। देखो ये बात तो तय है बेटा कि पूरा का पूरा यहाँ पे सिलेबस तो कवर नहीं होने वाला, क्योंकि फोर मार्कर जो है और जो इंपॉर्टेंट है उसी की चीज जो है हम यहाँ पे लेके आए हैं, तो पूरा तो पूरा तो आपको नहीं मिलने वाला, लेकिन आपको एक आइडिया आ जाएगी कि आंसर्स कैसे अटेम्प्ट करने हैं, and that is something very big, है ना। क्योंकि मुझे जितना एक्सपीरियंस है वहां से मैं ये बता सकता हूं क्या कि बच्चों को आता ऑलमोस्ट है, है ना, लेकिन वो प्रेजेंट नहीं कर सकते। प्रेजेंट यानी वो एग्जाम में आंसर नहीं लिख सकते। So this is what the one mole of gas. I hope this is clear, that is the one mole of gas. तो बस हम वही से स्टार्ट करेंगे। Let one mole of gas enclose in the container, है ना, मैं यहां पे ऐसा लिखूंगा, let one mole of gas is enclosed in, किसमें, cylinder fitted with airtight piston, ठीक है, fitted with what, airtight piston, ठीक है। अब क्या करेंगे हम, इसके पहले जैसे किया था वही करेंगे। अब डेफिनेटली यहां पे हमको पता है क्या कि जब भी हम कभी भी हीट करते हैं ऐसे यू नो एक सिस्टम को, और उसका अगर मान लो हम वॉल्यूम कांस्टेंट रखते हैं, तो जो भी हमने दी हुई एनर्जी है वो किस में कन्वर्ट हो जाती है बेटा, that is get converted into what, the internal energy. यानी जो भी इसकी इंटरनल एनर्जी है वो क्या हो जाती है बेटा, बढ़ जाती है, ठीक है। सो मैं यहां पे लिख दूं, ये तो मैंने लिख दिया, if we heat the system at constant volume, है ना, अगर हम सिस्टम को कांस्टेंट वॉल्यूम पे हीट करते हैं तो जो भी हमने एनर्जी दी है, है ना, जो भी हमने एनर्जी दी है that is converted into what, change in the internal energy. और इसी को हम लिख सकते हैं क्या, सी वी डी टी। याद आ रहा है आपको molar specific heat at constant volume? जो भी हम एनर्जी देंगे that is nothing but what C V D T and that is what the change in the energy. ये हो गया हमारा पहला एक केस हो गया, ठीक है। बाद में हम क्या करेंगे, ठीक है, बाद में हम क्या करेंगे, अगर इसको मैं ऐसा यहां पे लिख दूं, बाद में क्या करेंगे हम, अभी इसको हीट करेंगे कांस्टेंट वॉल्यूम पे नहीं, उसको छोड़ देंगे, जो भी पिस्टन है वो अपने आप जो है वो ऊपर चलते रहेगा, है ना। तो according to the first law of thermodynamic क्या होगा, मैं अभी सामने लिखूंगा यहाँ पे, if we allow allow the system to expand, expand at constant pressure, है ना, if we allow the system to expand at constant pressure, so what will happen, जो भी आप हीट दोगे वो किसमें किसमें कन्वर्ट होगा, change in the internal energy पे कन्वर्ट होगा, और प्लस जो भी है वो आपका वर्क डन रहेगा, है ना। This is what according to the first law of thermodynamics. मैं यहाँ पे लिख दूं according to first law of thermodynamics. बात आई ध्यान में, राइट? यहाँ पे कुछ अगर आपको लग रहा हो तो आप यहाँ पे मुझे बता सकते हो, ठीक है। यहाँ पे यहां तक चीजें I hope it is crystal clear, right? ठीक है। तो according to the first law of thermodynamics Q is equal to dE by dE plus W, ठीक है। एक काम करेंगे, इसमें हम थोड़ा सा ये Q की जगह हम यहाँ पे इसको dQ1 कर देंगे ताकि हमको सॉल्व करने में इजी जाएगा, ठीक है। सपोज दिस इज dQ1 और ये जो है ये पकड़ लेते हैं, इसको हम लिख देते हैं dQ2 लिख देते हैं, ठीक है बेटा। तो अब इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, देखो अभी जो भी वर्क डन होता है वो होता है तुम्हारा PdV, that is change in what your, uh, volume into what the pressure, ये भी एक फॉर्मूला होता है. ठीक आहे बेटा. तर याच्यामध्ये कसं करायचं आपण बघा, therefore D Q two is equals to D E plus P D V, है ना. That is what your work done. I hope this is clear, बरोबर. आता बघा हा जो डी क्यू टू आहे it is nothing but what C P D T, है ना. कॉन्स्टंट प्रेशरवर आपण केलेला आहे तो सी पी डी टी मध्ये कन्वर्ट होईल आणि डी ई म्हणजे काय होणार आहे, सी व्ही डी टी होणार आहे याच्यामध्ये प्लस पी डी व्ही, है ना. सिंपल आहे. समोर चालूया आपण, काय होणार त्याच्यामध्ये बघा, मी याला इकडे घेऊन येतोय, C P D T minus C V D T is equals to काय तुमचं पी डी व्ही, है ना, पी डी व्ही. चला मी लिहून घेतो इथे पी डी व्ही, काही हरकत नाही. That is what P D V. आता तुम्हाला माहित आहे P V is equals to N R T होत आहे आणि इथे वन मोल ऑफ गॅस घेतलाय आपण, तर त्याच्यामध्ये फक्त आपण एन आर टी घेऊ शकतो, राईट. देअरफोर सी पी, मैं डी टी यहां से कॉमन निकाल लेता हूं, C P minus C V into D T, मैं इस पी डी वी को आर डी टी ऐसे लिख सकता हूं. आता बघा डी टी डी टी इथे कॅन्सल होत आहे आणि मला काय इथे शिल्लक उरतंय, C P minus C V is equals to R. So this is what your Mayer's relation, है ना. यालाच काय म्हणायचं आपण, मेयर्स रिलेशन म्हणायचं बाळांनो. ठीक आहे, I hope this is clear. This is what your Mayer's relation. तर अशा प्रकारे तुम्हाला पूर्ण व्यवस्थित लिहायचं आहे आणि त्याचबरोबर त्याला थोडंसं एक्सप्लेन करून सुद्धा ते उत्तर लिहायचे आहे. त्यानंतर चलूया बेटा आपण वेव्ह ऑप्टिक्समध्ये. ठीक आहे, आता वेव्ह ऑप्टिक्समध्ये तसं तर बरेचसे प्रश्न आहेत जे आपण डेफिनेटली समोर पण बघणार आहोत, समोर मॅरेथॉन वगैरे सगळ्या गोष्टी येणारच आहेत, पण त्यातल्या त्यात एक प्रॉपर प्रेझेंटेशनचं एक थेरॉटिकल क्वेश्चन लिहायला तुम्हाला थोडंसं जड जाते. बघा न्यूमरिकल्स जर सॉल्व्ह करायचे आहेत तर ते आपल्याला डायरेक्टली कळते की यार ही व्हॅल्यू दिलेली आहे आणि आपल्याला ही व्हॅल्यू पुटअप करायची आहे आणि आपल्याला आन्सर काढायचे आहेत, राईट. थेरॉटिकलमध्ये कसं होतंय, तुम्हाला थोडंसं सगळं जज करावं लागते, त्याच्यामध्ये किती लिहायचं आहे, काय लिहायचं आहे, ह्या सगळ्या गोष्टी. मग वेव्ह ऑप्टिक्समध्ये बघा यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट हे तुम्हाला सांगितलंय करून ठेवायसाठी, आणि त्यानंतर मी काही डायग्राम सुद्धा सांगितलेले आहेत, मी त्याच्यासुद्धा एक व्हिडिओ बनवलेला आहे, ते तुम्ही बघू शकता. ठीक आहे, तर याच्यामध्ये व्हॉट इज इंटरफरन्स, ठीक आहे, what is your interference, explain constructive and destructive interference तुम्हाला सांगायचं आहे with the help of the diagram, and what are the coherent sources of light, है ना. आता इंटरफरन्स म्हणजे काय, जेव्हा दोन वेव्स, जेव्हा दोन लाईट वेव्स एका पॉइंटवर येतात तेव्हा ॲक्च्युली आपण principle of superposition of waves बघितलाय, तुम्हाला जर लक्षात असेल तर, की जेव्हा दोन वेव्स एकाच पॉइंटवर एका जागी येतात, ओके, त्या केसमध्ये काय होतं, जो एक रिझल्टंट डिस्प्लेसमेंट असतो तो वेक्टर सम असतो दोघांचा, राईट. आणि त्या केसमध्ये जर समजा क्रेस्टवर क्रेस्ट पडत असेल आणि ट्रफवर ट्रफ पडत असेल तर तो कन्स्ट्रक्टिव्ह इंटरफरन्स होतो, आणि क्रेस्टवर ट्रफ किंवा ट्रफवर क्रेस्ट पडत असेल तर तो डिस्ट्रक्टिव्ह इंटरफरन्स होतो.
I hope this is clear, बरोबर. आणि कोहरंट सोर्सेस म्हणजे काय असतं बेटा, असे सोर्सेस की ज्याची फ्रिक्वेन्सी, अ, सारखी असते आणि त्याच्यामध्ये फेज डिफरन्स नसतो किंवा ते कॉन्स्टंट फेजमध्ये असतात, त्याला काय म्हणतो आपण बेटा, अ, कोहरंट सोर्सेस. तर हा झाला एक तुमचा ओव्हरव्ह्यू ह्या प्रश्नाचा. मग व्हॉट इज इंटरफरन्स? मग हे करण्यासाठी तुम्हाला आधी एक डायग्राम काढावी लागेल ह्या केसमध्ये, है ना. आपण ते, अ, जे रिपल्सची डायग्राम काढतो ना ते इथे काढलं तर बढिया राहील, पण आता हे कसं होईल ते थोडंसं बघावं लागेल. हे होतंय का, असं येईल का? ठीक आहे, हे असं मला वाटत नाही हे असं जमणार म्हणून. ठीक आहे, मी सरळ बेअर हँडनीच करतो. ठीक आहे, सपोज करा हे दोन सोर्सेस आहेत. ठीक आहे, हे दोन सोर्सेस आहेत, हा एक सोर्स आहे आणि हा दुसरा सोर्स आहे, आणि इथून जे आहे ते वेव्ज जे आहे ते काय होतं बेटा, इमर्ज होत आहे. ठीक आहे ना, वेव्ह जे आहे ते इमर्ज होत आहे. म्हणजे हे असं सपोज ही पहिली वेव्ह, ही दुसरी वेव्ह, ठीक आहे ना, ही तिसरी वेव्ह, ही अशी. ठीक आहे, मी ठीक आहे, ही झाली पहिली. हे दिसते तुम्हाला, एक थोडंसं इथे काढण्याचा आपण प्रयत्न केलेला आहे. I hope it will okay. So that is the first wave. ठीक आहे, ही डायग्राम तुम्हाला तिथे काढायची आहे. ठीक आहे, आणि इकडची जी आहे मी थोडीशी वेगळ्या कलरची काढतोय, सपोज करा ब्लू काढतोय. ठीक आहे, आणि इथे सुद्धा तसंच करतो. हे एक असं आपल्याला काही करायचं नाहीये, ते कुठे कुठे कट करता, फक्त आपल्याला काय करायचं आहे बेटा, बघायचं आहे ह्या प्रकारे, है ना. आलं लक्षात तुम्हाला? आता तुम्ही इथे बघू शकता की जी एक मधली आहे ज्याच्यामध्ये है ना, आता जसं एक डॉटेड आणि एक काय म्हणू आपलं हे असते, अ, म्हणजे क्रेस्ट ऑफ क्रेस्ट ऑफ आपण इथे पकडू शकतो. मी इथे लिहून घेतो चला वेगवेगळ्या लाईनचं. ठीक आहे, सपोज करा this is, uh, crest, then this is trough, then this is crest, then this is trough, then this is crest, then this is trough, then this is crest. ठीक आहे, इथून सुद्धा मी तेच करतो येलोसाठी. हे काय आहे, आधी क्रेस्ट, मग हा तुमचा ट्रफ, मग क्रेस्ट, मग ट्रफ, मग क्रेस्ट, मग ट्रफ, मग क्रेस्ट. ठीक आहे, हे असे ह्या टाईपचे आहेत. आता इथे तुम्ही बघू शकता की क्रेस्टवर क्रेस्ट पडली है ना, किंवा ट्रफवर ट्रफ पडली तर ते मला काय मिळतं, कन्स्ट्रक्टिव्ह इंटरफरन्स मिळतं. आणि जेव्हा क्रेस्टवर ट्रफ किंवा ट्रफवर क्रेस्ट पडतं तेव्हा मला काय मिळतं बेटा, डिस्ट्रक्टिव्ह इंटरफरन्स. तर याच्यामध्ये आपण चेक करू बघा, ही क्रेस्टवर क्रेस्ट आहे, ही ट्रफवर ट्रफ आहे, अं, ही क्रेस्टवर क्रेस्ट आहे, ही ट्रफवर ट्रफ आहे. तर ही जी तुम्हाला लाईन इथून मिळेल, आता इथे हे लाईन तुम्हाला पूर्ण क्लिअर नाही मिळतं, पण ही जी तुम्हाला लाईन मिळेल ह्या लाईनवर तुम्हाला काय मिळेल बेटा, कन्स्ट्रक्टिव्ह इंटरफरन्स मिळेल. I hope this is clear, बरोबर आहे. बाकी जिथे जिथे तुमचं क्रेस्टवर ट्रफ किंवा ट्रफवर क्रेस्ट पडेल तर तिथे तुम्हाला डिस्ट्रक्टिव्ह इंटरफरन्स मिळेल. आता बघा हा क्रेस्ट आहे आणि याचा ट्रफ, हा बघा हा ट्रफ, ठीक आहे, हा बघा हा काय आहे, अ, एक सेकंड, हा येस, हा जो पॉईंट आहे हा ट्रफ आहे आणि हा क्रेस्ट आहे. ओके, हा जो पॉईंट आहे हा क्रेस्ट आहे आणि हा ट्रफ आहे. बघा हा सुद्धा पॉईंट तुम्हाला दिसतोय. त्याचबरोबर, अ, हा तर इकडे झाला, हा वाला पॉईंट बघा हा क्रेस्ट आहे आणि हा ट्रफ आहे, बघा हा वाला. तर हे जे <clears throat> सगळे पॉईंट्स आहेत बेटा, हे <coughs> तुम्हाला काय मिळेल, डिस्ट्रक्टिव्ह इंटरफरन्स मिळेल, है ना. तर तिथे तुम्हाला तसं एक्सप्लेन करायचं आहे. आता सुरुवातीला तुम्ही काय लिहिणार, मी आता इथे तुम्हाला शॉर्टमध्ये लिहून देतो. बघा आता तेवढं आपण इथे लिहू शकणार नाही. इंटरफरन्स, ठीक आहे, याची आपण लिहूया आधी डेफिनेशन. डेफिनेशनमध्ये काय लिहिणार तुम्ही, जेव्हा दोन वेव एका मीडियमवर सायमल्टेनियसली येऊन पडतात तेव्हा त्या पॉईंटवर एक डिस्प्लेसमेंट क्रिएट होतो आणि तो डिस्प्लेसमेंट वेक्टर समजतो. That is what the interference. ठीक आहे, त्यानंतर तुमचं कन्स्ट्रक्टिव्ह इंटरफरन्स, है ना, कन्स्ट्रक्टिव्ह इंटरफरन्स ह्या केसमध्ये काय असतं कन्स्ट्रक्टिव्ह इंटरफरन्समध्ये, जर समजा crest on crest or trough on trough असेल, है ना, तर ह्या केसमध्ये तुम्हाला काय मिळणार आहे बेटा, कन्स्ट्रक्टिव्ह इंटरफरन्स मिळणार आहे. ठीक आहे, या केसमध्ये तुम्हाला काय मिळणार आहे, कन्स्ट्रक्टिव्ह इंटरफरन्स मिळणार आहे, जर क्रेस्टवर क्रेस्ट असेल आणि ट्रफवर ट्रफ असेल, राईट. आणि डिस्ट्रक्टिव्ह इंटरफरन्स मला केव्हा मिळणार आहे, मी ते लिहून घेतोय. केव्हा मिळणार आहे मला, जेव्हा ट्रफवर क्रेस्ट किंवा क्रेस्टवर ट्रफ पडेल तेव्हा. तर मी त्याला एका लाईनमध्ये समअप करू शकतो काय, crest on trough or vice versa. ठीक आहे, यावेळी मला काय मिळणार आहे, डिस्ट्रक्टिव्ह इंटरफरन्स. तर तुम्ही असंच लिहून ठेवाल का, बिलकुल नाही. तुम्ही डायग्राम काढणार, इंटरफरन्सची तुम्हाला डेफिनेशन लिहायची आहे, त्यानंतर कन्स्ट्रक्टिव्ह इंटरफरन्सची लिहायची आहे, त्यानंतर डिस्ट्रक्टिव्ह इंटरफरन्सची लिहायची आहे. तुम्हाला सांगायचं आहे की ह्या केसमध्ये जे तुम्ही डॉट्स दिलेले आहेत तिथे तुम्ही त्याचे नंबर द्यायचे, 1 2 3 4 जे काही नंबर आहे ते तुम्ही देऊ शकता. आणि त्या हिशोबाने तुम्हाला सांगायचं आहे की तिथले कुठले कन्स्ट्रक्टिव्ह इंटरफरन्स आहेत आणि कुठले डिस्ट्रक्टिव्ह इंटरफरन्स आहेत. ह्या सगळ्या गोष्टी तुम्हाला तिथे लिहून काढायच्या आहेत आणि सांगायच्या आहेत की ते काय आहेत आणि कशा आहेत.
आय होप हे गोष्ट तुम्हाला कळलेली असेल, राईट. आता शेवटी काय उरलंय बेटा, शेवटी उरलाय तुमचं काय, कोहरंट सोर्सेस, है ना. मग आता कोहरंट सोर्सेस काय, कशाला म्हणायचं आपण, कोहरंट सोर्सेस कशाला म्हणायचं बघा, आपल्याला क्लिअर इंटरफरन्स पॅटर्न मिळण्यासाठी कोहरंट सोर्सेस हे असणं गरजेचं आहे, है ना. कोहरंट सोर्सेस हे असणं गरजेचं आहे. आता कोहरंट सोर्सला कसं डिफाईन कराल? The two sources of light having the constant frequency or the same frequency and the constant phase difference between them is called as what? Coherent sources. त्याला काय म्हणायचं आपण? कोहरंट सोर्स म्हणायचं. ठीक आहे. तर, अ, कोहरंट सोर्सचे मी फक्त इथे पॉईंट लिहून देतो काय की तुमचं, अ, सेम फ्रिक्वेन्सी, ठीक आहे, आणि दुसरा काय पॉईंट येतो बेटा, ते कॉन्स्टंट फेज डिफरन्स. ठीक आहे, same frequency and constant phase difference, these are what the coherent source. I hope this is clear. तर हे जे गोष्ट आहे ते तुम्हाला लिहून काढायची आहे. तर अशा प्रकारे तुम्ही ह्याला अटेम्प्ट करू शकता या क्वेश्चनला आणि पूर्ण मार्क्स घेऊ शकता. ठीक आहे, नेक्स्ट आहे बेटा इलेक्ट्रोस्टॅटिक्स. ठीक आहे, आता इलेक्ट्रोस्टॅटिक्समध्ये नॉर्मली तुम्हाला numericals, uh, uh, capacitor in series, capacitor in parallel याच्यावर विचारतात. आणि खूप जो गाजलेला प्रश्न आहे, ज्याला काय म्हणतात, जो मॅक्सिमम टाइम येऊन जातो, तो आहे तुमचं एनर्जी स्टोर्ड इन द कॅपॅसिटरवर. हे बघा, त्याच्यावर प्रश्न पण असेल, obtain an expression for the energy stored in the capacitor, write it in different form, and what is the energy stored in capacitor if its capacitance is 6 microfarad and connect across and connected पाहिजे तिथे, and connected, ठीक आहे, and connected across the source of 10 volt. ठीक आहे, तर बेसिकली तुम्हाला इथे एक्सप्रेशन, अ, काढायचं आहे आणि त्याचे डिफरंट फॉर्म्स लिहायचे आहेत आणि त्याचं एक छोटासा न्यूमरिकल दिलेला आहे ते सुद्धा तुम्हाला काढायचं आहे. ॲक्च्युली आपल्या boards exam मध्ये हा बिलकुल एक, अ, यु-, काय म्हणू, एक कॉमन पॅटर्न आहे, काय की एक कॉन्सेप्ट विचारतात आणि त्याच्यासोबत क्वेश्चन सुद्धा देतात, जेणेकरून तो एक पूर्ण 4 मार्काचा प्रश्न होतो. बघा, 4 मार्काच्या प्रश्नाला असं तर डायग्राम आणि तुम्हाला एक्सप्लेनेशन तर द्यावंच लागेल, डेफिनेटली द्यावं लागेल. पण त्याचबरोबर एक गोष्ट तुम्ही लक्षात घ्या की आपलं प्रेझेंटेशन पण महत्त्वाचं आहे. प्रेझेंटेशनवर मी आज खूप जास्त फोकस करतोय का, कारण बघा 2 मार्काचे प्रश्न आहेत, 1 मार्काचे प्रश्न आहेत, त्याच्यात काय प्रेझेंट कराल. पण 3 मार्काचे झालेत आणि 4 मार्काचे जर प्रश्न तुम्ही बघितले तर त्याच्यावर प्रेझेंटेशनला खूप महत्त्व असते. ठीक आहे, तर energy stored in the capacitor काय आहे, energy stored in the capacitor तुम्ही कसं लिहाल. ठीक आहे, तर सगळ्यात आधी तुम्हाला डायग्राम काढावा लागेल, है ना. तर डायग्राममध्ये सपोज करा की मी एक कॅपॅसिटर आहे किंवा मी एक दोन इथे प्लेट्स घेतोय of a parallel plate capacitor.
ठीक आहे, सपोज करा ही एक प्लेट आहे आणि ही दुसरी प्लेट आहे. ठीक आहे, आता ह्याला मी एक सोर्स लावीन, सोर्स ऑफ ई एम एफ असं पकडा. कॅपॅसिटर थोडं मोठं काढलं आहे याच्यासाठी की जेणेकरून मला जे एक्सप्लेन करायचं आहे ते तुम्हाला मी सांगू शकलो पाहिजे. आणि ते सोर्स लावलं एक बॅटरी, ठीक आहे, आणि ठीक आहे, अशा प्रकारे मी इथे एक कन्स्ट्रक्शन केलेलं आहे. फाईन, ओके. आता हां फाईन. आता बघा, सपोज करा हा पॉझिटिव्ह टर्मिनल आहे आणि हा निगेटिव्ह टर्मिनल आहे. ही सपोज करा ही प्लेट सी वन आहे आणि ही प्लेट आहे तुमची सी टू आहे. ठीक आहे, किंवा ए, अ, तुम्ही ए आणि बी सुद्धा प्लेट घेऊ शकता, कारण सीला आपण इथे चार्ज, चार्ज म्हणून इथे, अ, सुद्धा घेऊ शकतो, म्हणून कॅपॅसिटन्स म्हणून घेऊ शकतो, म्हणून आपण याला प्लेट ए द्यायचं आणि याला बी द्यायचं, है ना. तर कन्सेप्ट कसं आहे बघा, जसं जसं इथून एक एक प्लस चार्ज इथे येईल, है ना, सपोज करा इथून एक पहिला प्लस चार्ज आला तर इथे एक आधीचा प्लस चार्ज डिपॉझिट झाला. मी आधी तुम्हाला कन्सेप्ट सांगतोय, मग कसं लिहायचं ते सांगणार. ठीक आहे, इथून एक डिपॉझिट झाला, इथे प्लस चार्ज आला. मग इथे जेव्हा इथून प्लस चार्ज आला समजून घ्या, तसं येत नाही, है ना, नॉर्मली काही प्रोटॉन इकडून तिकडे जात नाही, पण इथून लक्षात घ्यायचं, इथून प्लस इथपर्यंत येईल, सुरुवातीला येईल. इथे कुठलाही दुसरा प्लस चार्ज आहे का? नाही आहे. मग नाही आहे तर इथे कुठलाही वर्क डन मला करावं लागेल का? नाही. तो फिर बाद में क्या होगा बेटा, मैं दूसरा एक चार्ज लेके आऊंगा प्लस यहाँ पे. जब मैं ये दूसरा प्लस चार्ज यहाँ पे लेके आने की कोशिश करूंगा तो ये वाला प्लस इसको अपोज करेगा, तो मुझे ये दूसरा चार्ज वहां पे डालने के लिए वर्क डन करना पड़ेगा, राइट। फिर मैं तीसरा चार्ज लेके आऊंगा तो मुझे इन दोनों के अगेंस्ट करना पड़ेगा। मैं चौथा चार्ज लेके आऊंगा तो मुझे इन तीनों के अगेंस्ट करना पड़ेगा। ये समझ में आ रहा है? जैसे जैसे यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज जो है वो आ, क्या बोलेंगे हम वहां पे प्लेस हो रहा है, वैसे वैसे ये जो पॉजिटिव प्लेट है ये निगेटिव प्लेट में, दूसरे प्लेट में निगेटिव चार्ज ऐसे इंड्यूस करेगी, यानी जितने इधर पॉजिटिव चार्ज होंगे उतने इधर क्या होंगे बेटा, निगेटिव चार्ज होंगे, और इसके वजह से यहाँ पे कैपेसिटेंस डेवलप होगा। And that capacitance is equal to what, capacitance नहीं, इसमें एक एनर्जी डेवलप होगी और वही एनर्जी का हमको फॉर्मूला निकालना है। Now let C is the capacitance of the capacitor. यहाँ पे मैं C is equal to capacitance of capacitor लूंगा, तो C is equal to क्या होता है, Q upon V, that is the charge deposited upon what, the V, right. अभी वर्क डन कैसे लिखेंगे, मैं यहाँ पे फिर हमको शुरुआत में थोड़ी सी थ्योरी लेनी पड़ेगी। Let a capacitor having capacitance C connected across the source V, यहाँ पे हमको ऐसी थ्योरी लगानी पड़ेगी, लिखनी पड़ेगी, ठीक है। चलो लिख देंगे अपन यहाँ पे, let a capacitor of capacitance ठीक है, let the capacitor of capacitance C है ना is connected across source V। मैं यहाँ पे लिख दूं it is connected across source V, है ना। अब एक कंडीशन इमेजिन करो शुरुआत में इन बिटवीन, जैसे मैंने यहाँ पे एक प्लस पहले यहाँ पे डिपॉजिट किया, फिर बाद में मैंने तीनों एक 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 वहां पे प्लस डाला। तो जब इन बिटवीन में एक सोचूंगा तो एक इन बिटवीन छोटा सा वर्क डन करना पड़ेगा डी डब्ल्यू, है ना। तो जो डी डब्ल्यू मैं यहाँ पे लिख दूं एट एनी, मैं यहां पे लिखूंगा क्या, at any point of charging, at any point of charging मैं वर्क डन कैसा लिख सकता हूं, जो भी छोटा सा वर्क डन है D W is equal to, जो भी वर्क डन होता है वो होता है क्या, charge into the potential, so that what Q dash into V, और I can like Q D V into D Q मैं ऐसा भी लिख सकता हूं, that is V into what D Q at any point, V into D Q, जो छोटा सा वर्क डन होगा that is equal to what V into D Q, मैं ऐसा लिख सकता हूं। Now I know, what do I know कि जो भी हमारा C होता है, C is equal to हो जाता है मेरा Q by V, right. तो जो भी मैं यहाँ पे V लिख सकता हूँ, ठीक है ना, V is equal to क्या हो जाएगा Q by C, तो मैं यहाँ पे V के जगह Q by C वहां पे लिख सकता हूँ, राइट। देयरफॉर मैं यहाँ पे ऐसा लिख सकता हूँ कि dW is equal to V यानी क्या, अभी ये Q, तो मैं यहाँ पे स्मॉल q लिख दूं upon C into what D Q, right. अब मैं क्या करूंगा, इसको इंटीग्रेट करूंगा, integrating the above equation. Therefore जो भी टोटल वर्क डन होगा that is equal to integration of dW that is equal to integration of Q by C into what D Q, right. अब ये जो इंटीग्रेट करूंगा वो कहां से कहां तक करूंगा, जीरो से चार्ज Q स्टोर होने तक, तो मुझे यहाँ पे जीरो से Q यहाँ पे लिखना पड़ेगा, ओके। फिर therefore W is equal to क्या आएगा यहाँ पे, that is Q square upon twice C is your, is your answer, and this W is nothing but what, energy stored, है ना, that is energy stored in the capacitor. Energy U is equals to होता है कितना, half Q square by C.
Right. So this is the expression. अब इसके मुझे डिफरेंट फॉर्म्स लिखने हैं, तो मैं यहाँ पे डिफरेंट फॉर्म लिखूंगा इसके, है ना। डिफरेंट फॉर्म्स क्या होता है बेटा, डिफरेंट फॉर्म्स क्या होते हैं, ठीक है। पहला जो है ये तो जैसे का वैसा मैं लिख दूं, that is half Q square by C, ठीक है। अब क्या करेंगे दूसरा फॉर्म लेने के लिए, सबसे पहले मैं क्यू में एक फॉर्मूला डालूंगा और बाद में सी में डालूंगा। तो मेरे पास एक फॉर्मूला होता है, कौन सा, C is equal to Q upon V, ये फॉर्मूला होता है। तो पहले मैं क्यू की वैल्यू यहाँ पे देखूंगा तो Q इज इक्वल टू क्या हो जाता है, यहाँ पे सी वी हो जाता है, और C इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, and therefore C is equal to, uh, क्या हो जाएगा, Q अपॉन वी, है ना। तो ये दो अलग अलग फॉर्म में डाल सकता हूं। तो पहले मैं Q की वैल्यू ये पुटअप करूंगा, सो देयरफॉर सेकंड फॉर्म क्या हो जाएगा, that is half into Q यानी क्या हो जाता है C, C Q यानी सी वी, तो Q स्क्वायर यानी क्या हो जाएगा C square V square upon C. तो ये मेरा पहला फॉर्म यानी दूसरा फॉर्म बन जाता है, sorry, that is half C V square. आई बात ध्यान में। दूसरा फॉर्म में क्या करूंगा मैं, दूसरे फॉर्म में मैं यहाँ पे C की वैल्यू डालूंगा, यानी यहाँ पे मैं C की वैल्यू डालूंगा, तो क्या हो जाएगा, तो that is equal to half into Q square, C का वैल्यू क्या है Q अपॉन वी, तो मल्टीप्लाई में क्या हो जाएगा V अपॉन Q, राइट। इसको अगर मैं सॉल्व करूंगा तो ये मुझे मिल जाता है कितना, हाफ Q इंटू वी। तो ये हो गया पहला फॉर्म, ये हो गया दूसरा फॉर्म और ये तीसरा फॉर्म, राइट। क्या मेरा अभी खत्म हो गया है ये क्वेश्चन? नहीं खत्म हुआ है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे पूछा है what is the energy stored in the capacitor if its capacitance is 6 microfarad and connected across the source of 10 volt. तो यहाँ पे अभी जो भी मेरा क्वेश्चन है वो कैसा मोड लेगा, देखो यहाँ पे, सॉरी जो सामने की बात है वो कैसे रहेगी, यहाँ पे गिवन डेटा में लिख सकता हूँ C is equal to what, it's 6 microfarad. 6 microfarad बोले तो कितना हो जाएगा 6 into ten to the power minus six, ठीक है, दैट इज फैराड। और जो तुम्हारा V है वो कितना है बेटा, 10 वोल्ट है। तो what is the energy stored. अब आप देखो यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला यूज करोगे, मेरे को C दिया है और V दिया है, तो ये भी नहीं कर सकता हूँ, ये भी नहीं कर सकता हूँ, मैं ये कर सकता हूँ। So that is half C V square. Therefore energy stored U is equal to what, half C V square. So that is equal to what, half into 6 into ten to the power minus three into V square यानी कितना, 10 का स्क्वायर यानी हो जाएगा 100, सॉरी ये माइनस सिक्स है ना, six into ten to the power minus six into hundred, ten का स्क्वायर कितना होता है बेटा हंड्रेड, तो ये हो जाएगा थ्री, है ना, तो ये हो जाएगा three into ten to the power, ये हो जाएगा minus four coulomb, sorry joule, not coulomb, it's a joule because it's the energy stored in the capacitor. So that is your answer. तो ऐसा एक आध कंसेप्ट या फिर एक आध डेरिवेशन आपको पूछेंगे और साथ में उससे ही रिलेटेड क्वेश्चन पूछेंगे। ये आपको आ, क्या बोलेंगे, energy relation between the energy and the surface tension जो था सेम ऐसे ही था, उसके साथ एक आध बबल वाला एक आध क्वेश्चन पूछ लेंगे और आपको जो है वो क्वेश्चन दे देंगे। तो इसी तरीके से आपको वो भी अटेम्प्ट करना है, ठीक है। सामने चलेंगे, मैग्नेटिक मटेरियल का एक क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। चलो, explain origin of magnetism in material, hence find magnetic moment of electron revolving around the nucleus of an atom. इसी के साथ साथ एक आध क्वेश्चन भी पूछ लेंगे आपको, राइट। अब ये क्या चीज है बेटा, देखो, अच्छा करंट इलेक्ट्रिसिटी पे क्वेश्चन नहीं लिया है, है ना, तो करंट इलेक्ट्रिसिटी पे थ्योरेटिकल क्वेश्चन में आपको इंटरनल रेजिस्टेंस पूछ सकता है to draw, to get the internal resistance, लेकिन मुझे ऐसा लगा कि वो उसको थोड़ा सा हम मैराथन के लिए ले सकते, तो मैंने थोड़ा सा उसको रहने दिया है, ठीक है। आप इसको पकड़ के चलो कि ये जो क्वेश्चन है कौन सा, explain the origin of magnetism in material. Magnetism ये मटेरियल में ओरिजिन कहाँ से होता है, है ना, ये आपको सबसे पहले लिखना पड़ेगा। तो आपको ये पता है बेटा क्या कि जब भी कभी भी करंट कैरिंग कंडक्टर होता है उसके आजू बाजू क्या क्रिएट होता है, मैग्नेटिक फील्ड। मैं यहां पे लिख सकता हूं, है ना, A current carrying conductor creates magnetic field. A current carrying conductor creates magnetic field around it, है ना, creates magnetic field around it. A current carrying conductor creates magnetic field around it. By this logic, suppose करो कि ये है बेटा न्यूक्लियस, ठीक है ना, सपोज करो ये क्या है आपका न्यूक्लियस और इसके अराउंड जो है वो इलेक्ट्रॉन कुछ इस तरीके से घूम रहा है, ठीक है, न्यूक्लियस है और उसके अराउंड इलेक्ट्रॉन जो है वो कुछ इस तरीके से घूम रहा है।
अब मेरे को एक बात बताओ, क्या इलेक्ट्रॉन जो ऐसा गोल गोल घूम रहा है, it is nothing but the flow of charge? Yes, it is the flow of charge. क्यों it is the flow of charge? क्योंकि इलेक्ट्रॉन एक जगह थोड़ी है, वो तो बह रहा है ना, ये तो गोल गोल घूम रहा है। तो डेफिनेटली जब कभी भी इलेक्ट्रॉन गोल गोल घूमेगा, यानी वो क्या कर रहा है, करंट प्रोड्यूस कर रहा है, और अगर वो करंट प्रोड्यूस कर रहा है तो डेफिनेटली वो क्या क्रिएट करेगा, मैग्नेटिक फील्ड। यानी जो भी हमारा ओरिजिन है, बाय दिस लॉजिक क्या बोलता है, current carrying conductor creates magnetic field around it. So in an atom, electron revolves around the, uh, nucleus, and that's why we can say that there is the current inside the atom. किसका current? Electric current. And that's why atom में ही origin होता है किसका, आपका, uh, मैग्नेटिज्म का। सो यहाँ पे अगर लिखा है explain the origin of magnetism in the material, है ना, तो मैं यहाँ पे लिख दूँ around it, by this logic, by this logic और स्टेटमेंट, है ना, by this statement we can say origin of magnetism. Hmm? By this logic we can say origin of magnetism lies in circulating charges inside atoms, है ना। क्या रहेगा जो भी तुम्हारा स्टेटमेंट है जो मैंने यहाँ पे ऊपर लिखा है, क्या, a current carrying conductor creates magnetic field around it. By this statement we can conclude और we can say origin of magnetism lies in the circulating charges inside atom. तो जो भी सर्कुलेटिंग चार्जेस है उसमें वो रहता है, राइट। तो ये हो गया हमारा पहला। और वो सामने क्या बोल रहा है, hence find the magnetic moment of electron revolving around the nucleus of an atom. अब जो आपने यहाँ पे डायग्राम ड्रॉ कर दी है उसको थोड़ा सा आप इस तरीके से भी प्रेजेंट कर सकते हो कि सपोज करो ये एक इलेक्ट्रॉन है and, uh, it is moving like this.
ठीक है, तो ये सपोज करो कि आपका इलेक्ट्रॉन है and it is moving like this. अब जो भी है ये इसका रेडियस है आर, ठीक है, कैपिटल आर ले लो। और सपोज करो ये जो इलेक्ट्रॉन है ये एक पूरा सर्कुलेशन करने के लिए टाइम कितना ले रहा है, सपोज करो कि टी ले रहा है, ठीक है, क्या ले रहा है बेटा, टी ले रहा है, एक सेकेंड, हाँ टी ले रहा है। तो मैं कैसे बोल सकता हूं कि जो भी आपका टाइम पीरियड होगा इलेक्ट्रॉन का या फिर वेलोसिटी होगी इलेक्ट्रॉन की, मैं यहां पे लिख दूं velocity of electron v is equals क्या आएगा, two pi capital R by क्या आएगा बेटा ये कैपिटल टी, है ना, where T is what the time period. I hope this is clear, बराबर। उसी तरीके से जो भी करंट वो प्रोड्यूस करेगा I is equals to क्या होगा, जो भी चार्ज रहेगा अपॉन टी रहेगा। अब ये यहां से टी की value two pi R upon V मैं यहां पे पुटअप करूंगा, तो जो भी करंट रहेगा बेटा आई वो कितना होगा एटम के अंदर, तो it is what E V है ना अपॉन टू पाई आर, है ना। अब जो भी ऑर्बिटल मैग्नेटिक मोमेंट होता है उसका क्या फॉर्मूला बनता है बेटा, उसका फॉर्मूला बनता है M orb is equal to बन जाता है तुम्हारा I into A, where I is the current and A is the area. अब अगर मान लो आर रेडियस है तो जो वो लूप यू नो परफॉर्म कर रहा है उसका एरिया कितना रहेगा, two pi R, so that is equal to what, ये कितना है E V upon, sorry that is not two pi R, that is pi R square, E V upon two pi R into what pi R square. Now see this pi pi and R एक और एक आर कैंसिल हो जाता है, यहाँ पे मिलता है मुझे हाफ ई वी आर, है ना। So this is the expression for what orbital magnetic moment of the electron revolving around what the nucleus. I hope this is clear, बराबर। कुछ इस तरीके से आपको इसको भी अटेम्प्ट करना है, इसको थोड़ा सा और एक्सप्लेन करना पड़ेगा कि आप क्या ले रहे हो। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने ये लिया तो आप बोल सकते हो कि let an electron having charge E, velocity v, moving along the nucleus having you know the radius of its orbit is R. फिर उसके बाद शुरू करना है हमको ये सारी चीजें सामने की और आपको एक्सप्रेशन निकालना है। डेफिनेटली इसके साथ कुछ आपको एक छोटा सा क्वेश्चंस भी दे सकते हैं, डेफिनेटली दे सकते हैं, बिल्कुल उसमें क्या बोलेंगे पॉसिबिलिटी है, ठीक है। सामने चलेंगे EMI, that is electromagnetic induction. अभी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की अगर मैं बात करना चाहूँ बेटा तो ईएमआई में हमारा ट्रांसफार्मर काफी इंपॉर्टेंट होता है। ट्रांसफार्मर में आपको रेशियो पता होने को होना, step up step down transformer, ठीक है। उसके साथ ये जो मैं अभी क्वेश्चन लिया हूं, कौन सा, ये वाला, find an expression for the power Extended in और expended in the pulling a conducting loop out of a magnetic field. तो मुझे यहाँ पे पावर का एक्सप्रेशन निकालना है, ये भी आपको आ, दिया जा सकता है, ठीक है। इसके अलावा ईएमआई में सेल्फ इंडक्शन, म्यूचुअल इंडक्शन ये इंपॉर्टेंट है और Faraday's law of electromagnetic induction भी इंपॉर्टेंट है। तो ये सारी चीजें जो है बेटा वो आपको करनी पड़ेगी। मैं कुछ यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आया हूं जिसको कैसे अटेम्प्ट करना है वो मैं आपको अभी सामने बताने वाला हूं। फाइन, चलो बेटा इसको देखते हैं अपन, ठीक है। तो सबसे पहले मुझे एक क्या बनाना पड़ेगा, एक ऐसी फ्रेम बनाना पड़ेगा, एक ऐसा लूप बनाना पड़ेगा, ठीक है बेटा। और लूप को जो है मैं एक मैग्नेटिक फील्ड में रख दिया हूं, ऐसा आप समझ लेना है, ठीक है। और ऑब्वियसली मैं इस लूप के जो है वो अलग-अलग पार्ट्स यहाँ पे लिख दूंगा। सपोज करो ए बी सी डी, ठीक है। और मान लो ये मैग्नेटिक फील्ड में है, इसको अगर मान लो इस मैग्नेटिक फील्ड से मैं ऐसा बाहर निकाल रहा हूँ विद द फोर्स सपोज करो एफ, वॉट एवर जो आपको टेक्स्ट बुक में डायग्राम दी गई है उसको आपको पूरी तरीके से निकालना है। अब यहाँ पे एक चीज ऐसी होगी क्या कि जो भी हमारी मैग्नेटिक फील्ड है उसको आपको थोड़ा सा बनाना पड़ेगा इस केस में, कुछ इस तरीके से, है ना। ये ऐसा आप चाहे तो इनवर्ड करो या आउटवर्ड करो और अकॉर्डिंगली आप जो है वो कर सकते हो, ठीक है। तो this is the magnetic field और इस मैग्नेटिक फील्ड में, ठीक है, हमने इस लूप को पहले रख दिया है बेटा और फिर बाद में इस लूप को जो है यहाँ से हटा देंगे, है ना। चलो अभी बना ही लेता हूं मैं थोड़ा सा ताकि अच्छा दिखे आपको, ठीक है। सीधी सी बात है, जब कभी भी मैं इसको मैग्नेटिक फील्ड से हटाऊंगा तो definitely flux associated with the coil जो होगा वो क्या हो जा, हो जाएगा बेटा, चेंज हो जाएगा, है ना। यानी फ्लक्स जो होता है, फ्लक्स का फॉर्मूला तो आपको पता है, फ्लक्स क्या होता है, बी इंटू ए, है ना। तो जो भी आपकी मैग्नेटिक फील्ड है, यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड हम बी पकड़ सकते हैं और जो भी फ्लक्स है, है ना, वो मैं यहाँ पे लिख दूं कि फ्लक्स जो भी होगा, मैं थोड़ा सा भी शॉर्ट में लूंगा बेटा क्योंकि टाइम अपने को सामने के भी चैप्टर्स हमको कवर करने हैं, ठीक है। तो जो भी फ्लक्स होगा वो उसको हम लिख सकते हैं बी इंटू यहाँ पे ए लिख सकते हैं, राइट। अभी जो ए होगा यहाँ पे, है ना, जो ए होगा वो हो जाता है तुम्हारा एल इंटू एक्स, यानी एल जो है ये लेंथ हो जाएगा और एक्स जो है उसको मैं डिस्प्लेस करूंगा वो डायरेक्शन में, ठीक है। तो what is the EMF induced, E is equals to what, d phi by d t, है ना। Actually minus d phi by d t होता है, लेकिन हम यहाँ पे सिर्फ उसका मैग्नीट्यूड इमेजिन करेंगे, बाकी कुछ नहीं। So that is equals to what, d by d t है ना, D by D T into what, B L X. अब देखो यहाँ पे चेंज क्या होने वाला है, एक्स जैसे जैसे सामने जाओगे वैसे वैसे एक्स चेंज होगा, तो बी एल कांस्टेंट रहेगा और D X by D T बन जाता है आपका V. So E is equal to क्या हो जाएगा आपका बी एल वी। तो that is what the E M F induced in that, right. अगर ये E M F induced in this coil होगा तो what is the current, current क्या होगा, है ना। मुझे क्या निकालना है बेटा, पावर निकालना है, और पावर का फॉर्मूला होता है I square R into T भी होता है। अगर टाइम अगर मैं देखूं तो आई स्क्वायर आर, ठीक है, T, sorry that is not, I square R is the only formula for that, right, power के लिए। तो जो आई होगा करंट वो क्या हो जाएगा तुम्हारा, ई बाई आर हो जाएगा अगर रेजिस्टेंस आर होगा तो। So therefore I is equal to क्या हो जाएगा तुम्हारा, B L V by R, है ना। तो ये हो गया आपका करंट I. अब बेसिकली जो फोर्स होता है, है ना, उस फोर्स का फॉर्मूला हम कैसे लिखते हैं, यहाँ पे फोर्स इज इक्वल टू लिखते हैं I L cross B, हम ऐसे लिखते हैं, राइट। अभी एल और बी में 90 डिग्री का एंगल है तो वहां पे साइन थीटा लिखने की जरूरत नहीं है, सो I L B हो जाएगा। तो आई का यहाँ पे फॉर्मूला क्या है बेटा, it's a B L V upon R into what, L into B. तो ये हो गया क्या आपका फोर्स, राइट। अब इसको और सॉल्व करेंगे हम तो क्या आएगा, therefore F is equal to क्या आ गया आपका, B square L square V by R, B square L square V by R, है ना। ये फॉर्मूला हमारा है किसका बेटा, फोर्स का आया। अब हमको निकालना है बेटा पावर, है ना। तो पावर का फॉर्मूला ये भी होता है, पावर का फॉर्मूला हो जाता है फोर्स इनटू वेलोसिटी, है ना। ये भी फॉर्मूला आपने देखा होगा। तो बस मैं यहाँ पे फोर्स तो यहाँ पे दिया, इसको वेलोसिटी से मल्टीप्लाई करना है, therefore power is equal to कितना हो जाएगा, B square L square V by R into V. तो इसी को अगर मैं सॉल्व करूंगा तो मुझे पावर का फॉर्मूला मिल जाता है, power is equal to what, B square L square V square by R, right. So that is the expression for what, power, है ना। जो हमको निकालने के लिए बोला वही है, लेकिन आपके डायरेक्ट ऐसा लिख दोगे नहीं, बिल्कुल आप डायरेक्ट ऐसा नहीं लिखोगे, आप हर एक चीज को एक्सप्लेन करोगे। Let a loop A B C D is present in the magnetic field B, आप लिखोगे definitely, and let with the force F we are taking that loop out of the magnetic field, है ना। देखो obtain an expression for the, अरे यार ये क्या हो गया, ये यहाँ पे कैसे आया, एक सेकेंड, कहीं तो भी गड़बड़ है यहाँ पे, एक सेकेंड बेटा। हाँ ये थोड़ा सा गड़बड़ ये हो गया है कि ये, अ, एसी सर्किट के क्वेश्चन में मैंने ये छुड़ा दिया है, दैट्स नॉट एन इशू। मैं एक काम करता हूँ, इसको थोड़ा सा हटा देता हूँ और यहाँ पे क्वेश्चन जो है वो मैं क्लियर करवा देता हूँ कि सपोज करो ये जो क्वेश्चन है, ठीक है, एक सेकेंड, तो दैट विल सफाइस, मैं इसको यहाँ से हटा दूँ।
ठीक है, और यहाँ पे मैं इसका एक क्वेश्चन लिख दे देता हूँ, सेम क्वेश्चन है आ, कि obtain an expression for power for pulling loop out of magnetic field, है ना। आप ये क्वेश्चन समझ लो, मैं वहीं से स्टार्ट कर रहा था, बस ये थोड़ा सा कहीं तो भी गड़बड़ हो गया, that's okay, not an issue, ठीक है। So that is your what question. तो अब यहाँ पे देखो आप इतना करोगे तो आप यहाँ पे कैसा लिखोगे बेटा, आप इसको ऐसा लिखोगे कि you know consider a loop which is present in the magnetic field, okay B, and what you have to do is what, उसमें लिखने का कि जो लूप है ए बी सी डी है और उसको फोर्स से निकाल रहे हैं हम, तो जब निकालेंगे तब उस वक्त कितना पावर वहां पे लगेगा पुलिंग के लिए वो हमको बताना है। तो पावर का फॉर्मूला मेरे पास फोर्स इंटू वेलोसिटी ये होता है, लेकिन उसको जज करने के लिए सबसे पहले या फिर उसको डिराइव करने के लिए मैंने सबसे पहले क्या किया कि फाई लिखा। फाई इज इक्वल्स टू क्या हो गया, बी इंटू ए। तो आपने बताना है फाई क्या है बेटा, flux through the coil is what this. इसको सॉल्व करेंगे और मैंने ई निकाल दिया मैग्नीट्यूड में, तो ई इज इक्वल्स टू आपको मिल जाएगा बी एल वी, ठीक है। बाद में मुझे निकालना है करंट, जब फ्लक्स चेंज होगा यू नो तो ई एम एफ इंड्यूस होगा, और अगर ई एम एफ इंड्यूस होगा तो करंट आएगा, ऐसा लिखना है। फिर ये सारी चीजें आप लिखोगे तो इससे आपको एफ का एक्सप्रेशन मिल जाएगा, ठीक है। फिर पावर का फॉर्मूला लगाएंगे, पावर का लिखेंगे एक्सप्रेशन और लिखेंगे this is the power which is spend to you know take that loop out of the field, fine. कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे लिखना है, fine. So moving on to the next question. Okay बेटा, तो अभी हम देखने वाले हैं एसी सर्किट, ठीक है। एसी सर्किट का क्वेश्चन देखेंगे, देखते हैं। State and explain the concept of electric resonance. Electric resonance क्या होता है इसके बारे में आपको यहाँ पे पूछा गया है, ठीक है बेटा। इलेक्ट्रिक रेजोनेंस है ना, तो रेजोनेंस आपको पता है बेटा क्या होता है, इलेक्ट्रिक रेजोनेंस क्या होता है। जब कभी भी मान लो जब हम एलसीआर सर्किट लेते हैं, राइट, और एलसीआर सर्किट में अगर मान लो XL is equal to XC होगा तो वहां पे इंपिडेंस जो है वो एज ए सिर्फ रेजिस्टिव इंपिडेंस नहीं रहता, वो एज ए सिर्फ रेजिस्टिव सर्किट करके बिहेव करता है, है ना। जैसे फॉर एग्जांपल सपोज करो ये एलसीआर सर्किट है, सपोज दिस इज एल और एक, okay, suppose this is your L, this is your C है ना, and this is your R. Suppose करो ये आपकी एक एलसीआर सर्किट है और इसको अगर आपने एक अल्टरनेटिंग सोर्स के यू नो अक्रॉस लगा दिया, ठीक है, so this is your L, this is your C and this is your R and this is you know the alternating source across which you have put, uh, that LCR, right. तो आपको बताना है ये इलेक्ट्रिक रेजोनेंस कैसा है, है ना। तो बेसिकली ये जो रेजोनेंस होता है ये आपको यहाँ पे बताना पड़ता है। व्हाट रेजोनेंस में क्या होता है बेटा, जैसे हमने रेजोनेंस यहाँ पे पढ़ा था, क्या बोलते हैं, हमने ऑसिलेशन में पढ़ा था, अगर आप याद कर रहे हो कि जब दी गई फ्रीक्वेंसी या नेचुरल फ्रीक्वेंसी के बराबर हो तो that thing vibrate with the maximum amplitude. अभी वो रेजोनेंस यहाँ पे सेम नहीं है, यहाँ पे थोड़ा सा अलग कंसेप्ट है। यहाँ पे अलग कंसेप्ट कैसा है आपको पता है बेटा, जो भी इंपिडेंस होता है, है ना, जो भी इंपिडेंस होता है, इंपिडेंस, इंपिडेंस बोले तो क्या, एलसीआर सर्किट का रेजिस्टेंस, ठीक है ना। तो impedance, resistance in the sense opposition बोलूंगा मैं, रेजिस्टेंस नहीं बोलूंगा तो आप बोलोगे वो आर है, ठीक है। सो इंपिडेंस का फॉर्मूला मुझे यहाँ पे क्या मिलता है बेटा, impedance that Z is equals to, Z is equals to क्या मिलता है आपको, under root of R square plus X L minus X C whole square. ऐसी चीजें मुझे यहाँ पे मिल जाती है, राइट। अब कैसे होता है बेटा, आपको पता है एक्स एल जो इंडक्टिव रिएक्टेंस है उसका फॉर्मूला होता है ओमेगा एल, यानी ही मैं इसको क्या बोल सकता हूं, टू पाई ये फ्रीक्वेंसी इंटू एल। उसी तरीके से जो एक्स सी है that is called as capacitive reactance, वो होता है वन अपॉन ओमेगा सी, है ना। So that is equals to one upon two pi frequency into the capacitance. तो आप यहाँ पे देख सकते हो बेटा कि जो रिएक्टिव, अ, क्या बोलते हैं, जो इंडक्टिव रिएक्टेंस है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू फ्रीक्वेंसी है और जो कैपेसिटिव रिएक्टेंस है that is inversely proportional to frequency, right. अब इस केस में क्या हो रहा है देखो बेटा, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, बराबर। यानी अगर मैं फ्रीक्वेंसी किसी भी एक अल्टरनेटिंग सोर्स का बढ़ाते जाऊंगा तो क्या होगा, ये बढ़ते जाएगा लेकिन ये कम होते जाएगा। I hope this is clear. ये बढ़ते जाएगा लेकिन ये कम होते जाएगा। अब जनरली कैपेसिटेंस अपन माइक्रोफैराड में लेते हैं, यानी ten to the power minus six, वो ऊपर जाएगा तो टेन टू द पावर सिक्स में चले जाता है। तो बेसिकली जैसे जैसे आप फ्रीक्वेंसी बढ़ाते हो वैसे वैसे एक पॉइंट आता है जहां पे XL is equal to XC हो जाता है, है ना। समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं। अ पॉइंट कम्स, है ना, when you increase the frequency, मैं यहां पे लिख दूं क्या, when we increase the frequency what will happen? What will happen? At some point, एट सम पॉइंट क्या होगा बेटा, XL is equal to क्या होगा, XC होगा। XL is equal to XC हो जाएगा। Therefore Z is equal to क्या हो जाएगा, under root of R square, okay, plus अभी XL माइनस XC अगर हो गया तो वो क्या हो जाएगा, XL बराबर XC हो गया तो वो जीरो हो जाएगा ना, तो ये जीरो हो जाएगा, and therefore Z is equal to R. तो बेसिकली क्या होता है बेटा, जब XL is equal to XC हो जाता है तो जो भी हमारा ये सर्किट है वो एज ए कौन सा सर्किट बिहेव करता है, रेजिस्टिव सर्किट बिहेव करता है, राइट। अब बात आती है कि ऐसी कौन सी फ्रीक्वेंसी है जिस पे ये सारी चीजें हमको मिलती है, तो जो फ्रीक्वेंसी पे हमको वो मिलता है that is called as what, resonating frequency. ठीक है, मैं यहां पे बना रहा हूं आपके लिए। ठीक है, सपोज करो कि अगर मैं यहां पे XL बराबर XC लिख देता हूं, ठीक है, तो ये बन जाता है कितना, 2 pi f into L that is equal to 1 upon 2 pi f into C. अब मैं, अ, f को इधर लेके आता हूं और ये 2 पाई को इधर लेके जाता हूं, तो मुझे यहाँ पे मिल जाता है बेटा f square is equal to क्या मिल जाता है, 1 अपॉन, मैं यहाँ पे लिख दूं 2 पाई का स्क्वायर और LC। इसको अगर मैं सॉल्व करूंगा तो मुझे f का फॉर्मूला मिल जाता है f is equal to 1 upon 2 pi under root L C. So this is the formula for what, frequency, है ना। ये फॉर्मूला है बेटा, किसका फॉर्मूला है, फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला है। इस फ्रीक्वेंसी पे क्या होता है बेटा, जो तुम्हारा XL है वो बराबर XC हो जाता है। अब अगर आप देख सकते हो, सपोज करो कि आपने कोई क्या बोलेंगे ग्राफ ड्रॉ करने की अगर आपने कोशिश करी, ठीक है, और, अ, सपोज वो ग्राफ कुछ इस तरीके से है, ठीक है, हम्म, तो सपोज आप जो है फ्रीक्वेंसी वर्सेस अगर आप करंट की अगर बात करें तो सपोज करो ये है तुम्हारी फ्रीक्वेंसी और सपोज करो ये है तुम्हारा करंट आई। तो शुरुआत में क्या होगा, ये कुछ आपको ऐसा मिलेगा और बाद में जो है वो कुछ आपको ऐसा मिलेगा। यानी शुरुआत में आपका करंट जो है वो धीरे-धीरे बढ़ते जाएगा, एक पर्टिकुलर पॉइंट आएगी जिसके एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी होगी जिसे बोलेंगे हम रेजोनेटिंग फ्रीक्वेंसी। तो उस केस में क्या होगा बेटा, जो भी करंट होगा that will be at the maximum. तो मैं यहां पे लिख दूं, क्या लिख दूं मैं यहां पे कि when XL is equals to XC, resistance offered by LCR circuit is very low, hence maximum current flows through the circuit, है ना। मैक्सिमम करंट क्या होगा बेटा? Flows through the circuit. I hope this is clear. Fine. So this is it. This is all about what your, uh, electric resonance. तो क्या बोलेंगे बेटा हम इलेक्ट्रिक रेजोनेंस को कैसे डिफाइन कर सकते हैं? हम इसको ऐसे डिफाइन कर सकते हैं, the frequency at which, uh, the LCR circuit, uh, gives or, uh, you know, um, I can say offers minimum resistance so that the maximum current can flow. Such a frequency is called as what? Resonating frequency. So you have to write like this, you have to solve like this. Definitely you will do the same, right बेटा? चलो सामने चलेंगे अभी हम। Dual nature of radiation and matter. State Einstein photoelectric equation. Explain all characteristics of photoelectric effect on the basis of Einstein photoelectric equation. आपको सबसे पहले तो ये बताना है क्या आइंस्टाइन फोटोइलेक्ट्रिक इक्वेशन बताना है और बाकी सभी कैरेक्टरिस्टिक्स फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट के on the basis of Einstein photoelectric equation बताना है, ठीक है। तो मैं सबसे पहले यहाँ पे आइंस्टाइन फोटोइलेक्ट्रिक इक्वेशन लिख दूं। वो कितना होता है बेटा, जो भी हम एनर्जी देते हैं that H nu is utilize for two purpose, that is half m v square max, okay, plus phi, actually phi naught. This is what your Einstein photoelectric equation है ना। अब ये लिखने के बाद सारी चीजें यहाँ पे आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा, where h is what the Planck's constant, है ना। H जो है वो क्या रहेगा आपका प्लैंक्स कांस्टेंट, ओके। उसके बाद न्यू इज व्हाट फ्रीक्वेंसी, ये लिखना है आपको ऐसा, ठीक है ना बेटा। Nu is what frequency of radiation, ठीक है। उसके बाद m is what mass of electron, okay. V is what again velocity of actually electron बोलेंगे तो यहाँ पे फोटो इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। And what left is what phi naught is the work function, ठीक है। फाई नॉट जो है that is your what Work function. I hope this is clear, fine. अब इतना होने के बाद है ना, हमको ये तो लिख दिया हमने, स्टेट लिख दिया, एक्सप्लेन अभी करना है all the photo, all the characteristics of photo electric effect on the basis of Einstein photo electric equation, ठीक है। अब मैं यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक्स लिख लेता हूँ, ठीक है। सभी कैरेक्टरिस्टिक्स हमको फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के बेसिस पे हमको यहाँ पे अभी डिस्क्राइब करना है। तो सबसे पहला कैरेक्टरिस्टिक्स आपको याद आ रहा है कि कौन सा है? सबसे पहला कैरेक्टरिस्टिक्स याद करो, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट तब तक स्टार्ट नहीं होता जब तक एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी का रेडिएशन हम उसके ऊपर इंसिडेंट नहीं करते। तो आप यहाँ पे देख सकते हो बेटा कि ये जो एच न्यू है, that is what the, uh, I can say energy of the photon, and that is equal to what half m v square max, यानी ये होगी काइनेटिक एनर्जी प्लस फाई नॉट, यानी क्या आपका होता है वर्क फंक्शन। अभी वर्क फंक्शन का फॉर्मूला होता है एच न्यू नॉट, यानी इसको ही हम एच न्यू नॉट बोल सकते हैं, where nu naught is what the threshold frequency. तो इसी एक्सप्रेशन को मैं कैसे लिख सकता हूं, देखो, therefore H nu is equal to, मैं यहां पे लिख दूं kinetic energy plus H nu naught, समझ में आ रहा है? देयरफॉर मैं यहां पे लिख सकता हूं kinetic energy is equal to कितना आएगा बेटा, ये एच जैसे के वैसे रखूंगा, in bracket nu minus nu naught. अब देखो ये न्यू क्या है, गिवन फ्रीक्वेंसी है। अगर मान लो ये फ्रीक्वेंसी आपके न्यू नॉट से छोटी होगी तो मुझे बताओ काइनेटिक एनर्जी तो यहाँ पे जीरो आ जाएगी ना, it is not defined basically, जितना है उतना दोगे तो जीरो होगा, it will just emit out of the element, लेकिन उसमें कोई भी काइनेटिक एनर्जी नहीं होगी। तो इससे बेटा आप दो कैरेक्टरिस्टिक्स यहाँ पे क्लियर करवा सकते हो। पहला कौन सा, कि जब तक दी हुई frequency greater than threshold frequency ना हो तब तक कोई भी फोटो इलेक्ट्रॉन वहां से निकलेगा नहीं, यानी एक निकलेगा लेकिन एक क्या बोलेंगे हम, उसमें एक वेलोसिटी नहीं रहेगी। लेकिन अगर गी हुई, दी हुई फ्रीक्वेंसी अगर थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी के बराबर होगी तो फोटो इलेक्ट्रॉन जस्ट बाहर निकलेगा, उसमें कोई भी वेलोसिटी नहीं रहेगी। तो आप कैरेक्टरिस्टिक्स में नंबर वन कैरेक्टरिस्टिक्स देखो, आप ये ऐसा लिख, ऐसा मैंने लिखा हूं यहां पे, फिर मैं लिख दूंगा हेंस इमिशन इज पॉसिबल, है ना, इमिशन इज पॉसिबल कब पॉसिबल होगा, if given frequency is greater than threshold frequency. Actually greater than और equal to भी बोलते हैं आप, ठीक है, equal to बोलेंगे इमिशन। अगर मान लो वो साइड अगर आपने एक अच्छा सा पॉजिटिव पोटेंशियल लगा दिया है तो वो खींच लेगा, ठीक है, लेकिन जो काइनेटिक एनर्जी रहेगी वो यहाँ पे जीरो होगा, ठीक है। फिर चलते हैं अपन कैरेक्टरिस्टिक्स नंबर टू पे, ठीक है ना, हमको सारी कैरेक्टरिस्टिक्स यहाँ पे एक्सप्लेन करनी है, ठीक है। अभी कैरेक्टरिस्टिक्स टू भी मैं यहाँ पे बोल सकता हूं क्या, कि अभी जो मैंने फॉर्मूला निकाला, therefore kinetic energy is equal to क्या हो गया था, एच।
Nu minus nu naught, बराबर। तो मैं यहाँ पे बोल सकता हूं कि जो भी तुम्हारी काइनेटिक एनर्जी है वो प्रोपोर्शनल टू क्या है, फ्रीक्वेंसी डिफरेंस, यानी ही फ्रीक्वेंसी पे डिपेंडेंट है। तो मैं यहां पे लिख सकता हूं क्या, हेंस काइनेटिक एनर्जी मैक्स और maximum kinetic energy depends on, है ना, it depends on what, frequency, it depends on frequency but not intensity. I hope this is clear. ये हो गया हमारा कैरेक्टरिस्टिक्स नंबर टू। अब चलेंगे अपन कैरेक्टरिस्टिक्स नंबर थ्री में, ठीक है। अब जो हमारा एक्सप्रेशन है, है ना, वो जो अभी मैंने यहां पे लिखा था H nu is equal to kinetic energy minus what H that is phi naught, उसी को जो भी हमारा uh, क्या बोलेंगे, अगर वो फोटोन से रिलेटेड नहीं है, मान लो अगर वो एक पोटेंशियल और चार्ज से रिलेटेड है, तो आप वही एक्सप्रेशन को ऐसा लिख सकते हो, E V is equal to half M V square max, okay, plus आ जाता है आपका phi naught. I hope this is clear. Where V क्या है पकड़ लो, ये एक पोटेंशियल है, ठीक है। तो इसको भी हम कैसे एक्सप्रेस करेंगे या फिर इसको हम कैसे लिख पाएंगे कि जो भी स्टॉपिंग पोटेंशियल है, है ना, जो भी स्टॉपिंग पोटेंशियल है वो फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड होगा और किसी चीज पे डिपेंड नहीं होगा। तो उसके लिए हम कैसे लिख सकते हैं, उसके लिए हम कैसे लिखेंगे बताओ, कैसे लिखेंगे बताओ। EV is equal to, एक सेकेंड एक सेकेंड, ये यहाँ पे ऐसा नहीं चाहिए था एक्चुअली, जो काइनेटिक एनर्जी होती है उसको अपोज करता है EV नॉट। तो जो ओरिजिनल इक्वेशन है H nu is equal to, मैं ऐसा लिख सकता हूँ E V naught plus phi naught, है ना। Therefore E V naught is equal to क्या होगा, H nu minus phi naught होगा। और देयरफॉर वी नॉट यानी स्टॉपिंग पोटेंशियल की बात अगर हम करें तो वो कैसा रहेगा, H by E into nu पकड़ लो minus phi naught by E. अब आप देख सकते हो ये एच बाई ई और फाई नॉट बाई ई ये तो कांस्टेंट रहेगा। देयरफॉर जो भी आपका स्टॉपिंग पोटेंशियल है वो प्रोपोर्शनल टू क्या रहेगा बेटा, frequency of the incident radiation, है ना। यहाँ पे यही हमको लिखना पड़ता है। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ, क्या लिख सकता हूँ, so we can say, so we can say stopping potential is proportional to, stopping potential is proportional to what, frequency of incident radiation.
है ना। एक और पॉइंट यहाँ पे ऐड करेंगे हम, जो पहले करना चाहिए लेकिन ठीक है, ये डायरेक्ट फॉर्मूले से सॉल्व होते करके मैंने वो बोला कि जो भी आपका फोटो करंट है that will be proportional to what, the intensity, but that is possible only if the given frequency is greater than the threshold frequency, है ना। तो यहाँ पे देखो अभी कहीं पे भी हमको जो एक्सप्रेशन है वहां पे इंटेंसिटी का तो कोई मतलब बताते यानी कोई है नहीं वहां पे, है ना। तो मैं यहाँ पे लिख दूं intensity is not mentioned in, uh, I can say formula, hence, hence क्या लिखेंगे, hence, uh, photo current is proportional to what, intensity, है ना। जो भी करंट है that is proportional to what, intensity. मैं यहाँ पे इसका थोड़ा सा ये चेंज कर दूं, कलर चेंज कर दूं ताकि आपको यहाँ पे समझने में आसानी हो। It is proportional to what बेटा, इंटेंसिटी, है ना। प्रोवाइडेड, क्या प्रोवाइड करना पड़ेगा यहाँ पे हमको, if frequency, given frequency is greater than the threshold frequency, है ना। तो ऐसे तरीके से हमने यहाँ पे चार, अ, जो क्या बोलेंगे कैरेक्टरिस्टिक्स है वो यहाँ पे हमने, अ, बता दिए, ठीक है। अब और एक कैरेक्टरिस्टिक्स आता है बेटा कि जो थोड़ा सा इजी है लेकिन करना जरूरी है। हमको ये पता है कि फोटो इलेक्ट्रिक इमिशन जो होता है वो इंस्टेंटेनियस होता है। तो इंस्टेंटेनियस क्यों होता है? जैसे ही एक photon of particular energy electron के साथ इंटरेक्ट होगा वैसे ही वो वहां से बाहर निकलेगा, है ना। तो मैं यहां पे लिख सकता हूं when, uh, photon interacts with, when photon interacts with electron, है ना, जब फोटॉन है इलेक्ट्रॉन के साथ क्या होता है बेटा, इंटरैक्ट होता है, then transfer of energy occurs in single go. Single go बोले तो एक ही टाइम पे, ठीक है।
Hence I can write photo emission is क्या है बेटा ये instantaneous. Hence photo emission is instantaneous process है ना, यहाँ पे कोई भी लैग नहीं होता है। अब देखो बेटा चार मार्क का क्वेश्चन है, उसमें आपको ऑल कैरेक्टरिस्टिक्स बोला है। अभी all characteristics in the sense वहां पे जो भी फॉर्मूले के बेसिस पे होते हैं वो सारे आप वहां पे डिस्क्राइब कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा बाकी के भी कर सकते हो, लेकिन मुझे लगता है कि अगर आप इतना भी करते हो तो भी मोर देन सफिशियंट है, है ना। और एक आखिरी वो भी चीज होती है क्या कि जितने नंबर ऑफ फोटॉन्स है ना, सैचुरेशन करंट वाला एक चीज है, तो वो इंटेंसिटी में आ जाता है if you know frequency is greater than nu naught. और अगर मान लो एक पर्टिकुलर, क्या बोलेंगे हम, एक पर्टिकुलर इंटेंसिटी हमने फिक्स कर दी तो एक पर्टिकुलर अमाउंट तक ही करंट बढ़ पाएगा, उसके बाद जो है वो सैचुरेशन करंट आएगा। तो अगर आप इतना भी लिखते हो तो भी आई सपोज ये सही रहेगा। Okay, that will make sense. Next question, structure of atoms and nuclei का हम देखेंगे, ठीक है। State the postulate of Bohr's atomic model. Bohr's atomic model के पोस्टुलेट बताना है। Hence show energy of electron varies inversely to the square of principal quantum number. Energy of electron, जो भी आपका टोटल एनर्जी होगा इलेक्ट्रॉन का, आपको शो करना है it is inversely proportional to the square of the principal quantum number, ठीक है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे आपके पोस्टुलेट्स लिख दूंगा। क्या पोस्टुलेट्स है आपको पता है? कितने पोस्टुलेट्स है बेटा, कौन बताएगा? ठीक है, so suppose this are the what postulates. Postulate number one की अगर मैं बात करूं, ठीक है, पोस्टुलेट नंबर वन होता है क्या, मैं डायरेक्ट ये बताऊंगा आपको, लिख के बताऊंगा, फॉर्मूले के सेंस में बताऊंगा, बाद में उसको डिस्क्राइब भी करूंगा, ठीक है। मैं इसके पहले दो ये बना दूं, यहाँ पे आपके तीन पोस्टुलेट आ जाना चाहिए। तो पहला पोस्टुलेट ये बोलता है कि M V square by R that is equal to one upon four pi epsilon naught Z E square upon R square. इसका मतलब क्या है बेटा कि जब एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन के अराउंड घूम रहा है तो जो घूमने के लिए सेंट्रीपिटल फोर्स की जरूरत है वो कौन दे रहा है, electrostatic force between the nucleus and the electron. अब यहाँ पे जेड ई इसलिए लिखा क्योंकि न्यूक्लियस का एटॉमिक नंबर, यानी जो भी एक एटम होता है उसका एटॉमिक नंबर अगर वन हो तो Z is equal to one आएगा, अदरवाइज Z तो अलग वैल्यू ले सकता है, ठीक है बेटा। तो M V square by R is equal to one upon four pi epsilon naught Z E square by R square, ये हो गया मेरा फर्स्ट पॉस्टुलेट। तो इसको अगर मुझे डिस्क्राइब करना है तो मैं क्या कैसे यहां पे लिख सकता हूं कि दी सेंट्रीपिटल फोर्स है ना, the centripetal force The centripetal force है ना, जो भी सेंट्रीपिटल फोर्स होता है, uh, फॉर मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन, है ना, for motion of electron around the nucleus, है ना, इज प्रोवाइडेड बाय, कौन देता है, is provided by force of attraction between nucleus and electron. I hope this is clear. So that is given by what? This. अब ये हो गया पहला, है ना। दूसरा क्या होता है, देखो बेटा, दूसरा क्या बोलते हैं, कौन, वही हमारे साहब बोर साहब, बोस का सेकंड पोस्टुलेट, कि जो भी इलेक्ट्रॉन ऑर्बिट में घूमता है वो कोई भी ऑर्बिट में नहीं घूमता, लेकिन बस उसी ऑर्बिट में घूमता है जहां पे उसका एंगुलर मोमेंटम कितना हो, integral multiple of h upon two pi हो। ऐसे ही क्या बोलेंगे हम, ऑर्बिट में, या फिर ऐसे ही और, यू नो ऑर्बिट के रेडियस में वो घूमता है, यानी उस ऑर्बिट का रेडियस उतना होना चाहिए तभी उसी में घूमेगा, वरना नहीं घूमेगा। और उस रेडियस में जो है बेटा वो आपका जो एंगुलर मोमेंटम है वो हो जाता है आपका h upon two pi. Fine. अब इसको कैसे लिखेंगे हम, the electron will revolve, the electron will revolve only in those orbits, कहां तक लिखा है बेटा, the electron will revolve only in those orbits for which angular momentum is integral multiple of H upon two pi, यानी इसके अलावा दूसरे कोई ऑर्बिट में वो नहीं घूमेगा, बस उसी ऑर्बिट में घूमेगा जहां पे इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ कितना होगा, एच अपॉन टू पाई। और तीसरा और आखिरी पोस्टुलेट क्या बोलता है, है ना, कि when electron jumps from higher energy level to the lower energy level it emits photon और वाइस वर्सा। अगर मान लो लोअर से हायर जंप कर रहा है तो इसका मतलब क्या, it absorbs the energy of the photon, है ना। So the third postulate is here. कैसा लिखूंगा मैं कि जो भी फोटॉन का एनर्जी होगा वो क्या रहेगा, the gap between the two energy levels, that is E, मैं कैसा लिख दूं, एच लिख दूं हायर माइनस ई लोअर, मैं ऐसा लिख देता हूं हाल फिलहाल के लिए। एम और एन होता है, आप ये भी लिख सकते हो, नॉट एन इश्यू, ठीक है। तो कैसे लिखेंगे इसको, when electron jumps from higher energy level, मैं डायरेक्टली लिखता हूं from higher to lower energy level, then energy emitted in the form of photons. ठीक है, that is the third postulate. अब क्वेश्चन सामने क्या बोल रहा है बेटा कि आपको ये बताना है कि जो भी एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन है that varies inversely to the square of the principal quantum number. अब देखो अगर मैं एनर्जी की बात करूं, है ना, यहां पे अभी मैं लिख लूं क्या कि एनर्जी, अभी तो हमने पोस्टुलेट लिख लिया, अभी एनर्जी के लिए एक्सप्रेशन बनाएंगे, ठीक है बेटा। तो एनर्जी के लिए एक्सप्रेशन में देखो कैसे होगा, आपको पता है जो भी एनर्जी होती है इलेक्ट्रॉन की, है ना, जो भी एनर्जी होती है इलेक्ट्रॉन की वो कैसी होगी, it's a potential energy plus kinetic energy, है ना। Energy of the photon E is equal to, या फिर ई टोटल में लिख दूं, E total is equal to क्या हो जाता है बेटा, ई काइनेटिक एनर्जी, और दैट इज काइनेटिक एनर्जी, मैं सीधा लिख दूंगा यहां पे काइनेटिक एनर्जी plus potential energy, है ना। I hope this is clear. अब देखो यहां पे शो करना है, ठीक है, शो करना है, कोई दिक्कत नहीं, काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी। अब देखो काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी ये हम हमारे सिलेबस में तो नहीं है अभी इस बार, ठीक है, कि उसका पूरा डेरिवेशन करेंगे, तो हम डायरेक्टली इसका अभी क्या लिख देंगे बेटा, फॉर्मूला लिख देंगे, है ना। तो फॉर्मूला क्या बनता है इसका, कौन बताएगा मुझे? यस, है ना, क्या फॉर्मूला है जो हम यूजुअली देखते हैं, क्या फॉर्मूला है बताओ बताओ। That E is equals to और E total is equals to क्या है बेटा, that is equals to, uh, M Z square E to the power 4 8 epsilon naught H square N square. अभी देखो डायरेक्ट डेरिवेशन अगर नहीं भी होगा और ये आता है माइनस में, ठीक है, माइनस है इसका मतलब ये क्या बताता है, it is bound to the nucleus, ठीक है। तो जब भी आप डेरिवेशन देखो या फिर करना चाहो तो उसमें थोड़ा सा आपको एक दिक्कत ये आता है बेटा, क्या कि जो भी टोटल एनर्जी में काइनेटिक एनर्जी है उसमें आपको वी निकालना पड़ेगा और वी का स्क्वायर लेना पड़ेगा ना, पहले आपको वी निकालना पड़ेगा और उतने बड़े मास के लिए ये चीज है नहीं, ठीक है। तो सामने हम लिखेंगे क्या कि जो एनर्जी है, uh, hence we can say, uh, hence we can say what we can say, uh, electron is bound to the nucleus, electron is bound to nucleus, है ना, नेगेटिव एनर्जी है। और उसी फॉर्मूले से हम बोल सकते हैं so that, so, uh, energy is inversely proportional to the square of principal quantum number, है ना। मैं यहां से बता सकता हूं, आप चाहे तो उसका डेरिवेशन कर सकते हो, नॉट एन इशू, लेकिन वो काफी बड़ा हो जाएगा। आप डायरेक्ट वी की वैल्यू वहां पे पुट करो और जो भी पोटेंशियल एनर्जी उसका तो आपको आता ही जो हम वर्क डन से निकालते हैं, ठीक है बेटा। तो one and the same thing, आप दोनों में से जा सकते हो, दोनों में से कर सकते हो। तो आप यहाँ पे देखो, so this is how you have to approach this question, okay, and, uh, you have to write the answer for the same.
Right. Semiconductor devices and I suppose the last question of the day, वहां पे आपको ये पूछा गया है what, draw the symbol and the truth table for AND, NAND, XOR and OR gate. चार गेट है, चार मार्क के लिए होगा, आपको सबके सिंबल्स, ट्रूथ टेबल यहां पे निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहला मैं यहां पे ले लेता हूं कौन सा बेटा, एंड गेट, ठीक है। एंड गेट में जो भी सिंबल है मैं सबसे पहले वो निकाल लूं, ठीक है। सिंबल क्या होता है, कैसे होता है बेटा, एंड गेट में हमारे दो इनपुट्स लगते हैं और यहां से करके मैं ऐसा एक इसको इनपुट बना देता हूं, ठीक है। यहाँ पे सपोज करो ये आपका एक्स है, सॉरी ये ए बी, ए बी करेंगे, ठीक है। This is A, this is B and this is what Y is equals to what A dot B. This is your AND gate, है ना। नैंड गेट इससे थोड़ा अलग होता है। And how to draw the truth table, truth table जो है वो कुछ ऐसा बनाऊंगा मैं इसका, फाइन, ठीक है। तो सपोज करो ये आपका ए है, ये आपका बी है और ये है आपका वाई। तो ए बन गया यहाँ पे जीरो जीरो, फिर बाद में बन गया जीरो वन, फिर बाद में बन गया वन जीरो और बाद में बन गया आपका one one. I hope this is clear, बराबर। अब जीरो जीरो का एंड हो जाएगा जीरो, फिर वन जीरो का हो जाएगा जीरो, देन अगेन यहाँ पे जीरो और यहाँ पे आ जाएगा one. So this is your truth table for what AND gate, right. Another one, second क्या है सेकंड बेटा यहाँ पे नैंड गेट, ठीक है। नैंड गेट में जो भी सिंबल होता है वो कैसा होगा, same as the AND gate होगा, ठीक है, लेकिन वहां पे छोटी सी एक वहां पे हमको बटन ऐड करनी पड़ती है, ठीक है। This is that button and that's why it is what NAND gate. So this is A, this is B and this Y is equals to what A dot B का bar. Fine, I hope this is clear. सामने चलेंगे, इसका ट्रूथ टेबल मुझे बनाना है तो मैं इसका ट्रूथ टेबल बनाऊंगा अभी, ठीक है। तो this is A, then this is B and this is what Y, that is the you know the output, ठीक है। तो कैसा रहेगा इसका ट्रूथ टेबल से zero zero, then zero one, then one zero and then one one, ठीक है बेटा। अब ये जो चीज है इसका ठीक अपोजिट रहेगा एंड का, so it is one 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 and this is what zero. So this is the truth table for what your NAND gate, right. Clear है? सामने चलेंगे, अनदर वन कौन सा था? एक्स और था, right. So fourth is what? X OR. X OR के लिए सिंबल क्या बनाऊं मैं? यस, एक्स और के लिए सिंबल कैसे बनाते हैं बेटा हम? कौन बताएगा मुझे यहां पे? हम्म, कौन बताएगा मुझे? जल्दी बताओ, कोई बता सकता है? चलो, तो सिंबल यहां पे कुछ इस तरीके से होता है। एक सेकेंड, तो that is your what? X OR gate, है ना? That is your what? X OR gate. यहाँ पे कैसा होगा? This is your A, this is your B and this is your C. अच्छा, सारों में ही ये ऐसा करना पड़ता है, शायद कहीं रह गया हो, ठीक है, तो मैं यहाँ पे बना लेता हूँ। So this is your A B A B, ठीक है, सारी चीजें। अब इसका आ, जो भी ये रहेगा, क्या बोलेंगे हम, ट्रुथ टेबल, वो कैसे रहेगा? मैं इसको यहाँ पे वाई ही कर देता हूँ। तो y इज इक्वल टू बन जाएगा तुम्हारा ए, ऐसा प्लस करके हम इसको लिख देंगे बी यहाँ पे। तो this is what the formula for the same, right? That is A plus को गोल मार के बना देंगे हम बी। फाइन। अब चलेंगे हम क्या इसका ट्रुथ टेबल। ट्रुथ टेबल में क्या होता है, अगर दोनों इनपुट्स जो है वो अगर मान लो अलग अलग है तभी आपको जो है ये मिलेगा, दैट इज वन मिलेगा, अदरवाइज आपको जो है जीरो मिल जाएगा, ठीक है। So this is your A, then your B and then your Y. So suppose zero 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 one one zero one one, ठीक है। नाउ जीरो जीरो से यहाँ पे जो है वो मुझे कितना मिल जाएगा, जीरो मिलेगा, यहाँ पे मुझे वन मिलेगा, यहाँ पे वन मिलेगा और यहाँ पे मुझे जीरो मिलेगा। So this is what the symbol and the truth table for X OR gate, ठीक है बेटा, फाइन, ओके। चलो आखिरी कौन सा बचा है, और गेट बचा हुआ है यहाँ पे, फाइन। सो अच्छा यहाँ पे थर्ड चाहिए था ना, मैंने फोर्थ लिख दिया, एक सेकेंड, ठीक है। फोर्थ जो है वो तुम्हारा और गेट है, ठीक है। कैसे इसका सिंबल कैसे रहेगा, सिंबल रहेगा कुछ इस तरीके से, This is your A, this is your B and this is your suppose करो Y. So Y is equals to हे, ये हो जाता है A plus B, है ना, और का सिंबल होता है। सिंपल है, देखो आपको आता सब कुछ है, बस लिखना कैसे है मैं आपको वो यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ, ठीक है बेटा, because it is the 4 marker for the board और काफी कुछ जो मार्क्स है वो आपके प्रेजेंटेशन के वजह से ही जाता है। So this is your A, this is your B and suppose this is your Y. So it's 0 0 0 1 1 0 then 1 1। अभी और है तो एडिशन होता है, so 0 1 1 1। So that is you know the truth table for what your OR gate, right? I hope this is clear. Fine, that's all for today, right? यहाँ पे 4 मार्कर्स के हमने ऑलमोस्ट 18 से 20 क्वेश्चन हमने यहाँ पे डिस्कस करे बेटा, कैसे लिखने हैं, क्या लिखने हैं, सारी चीजों को हमने वहां पे एक प्रॉपरली, अ, यू नो चीजें जो है वो अरेंज करके आपको मैंने बताया है। आप देख सकते हो थ्योरी क्वेश्चन से लेके कुछ जो भी न्यूमेरिकल्स भी हो सकते हैं वो भी हमने करे हैं, ज्यादा नहीं है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे थ्योरी मार्क्स के लिए आपको दिखाना वो जरूरी है। तो एक बार एक छोटा सा रिकैप कर दूं तो आप रोटेशनल डायनामिक्स में देखो, पैरेलल एक्सिस थ्योरम में निकालना अगर हमको होगा तो पहले डायग्राम बनाएंगे, ठीक है बेटा, स्टेटमेंट लिखेंगे हम और उसको एक्सप्लेन करेंगे, अ, यू नो हल्के से एग्जाम्पल के साथ भी, और साथ ही साथ हम उसका जो है क्या लिखेंगे बेटा, डेरिवेशन भी निकाल के सीधा उसका आंसर निकाल देंगे। फाइन। उसके बाद जो है हमने देखा था उसी का एक एग्जाम्पल, यानी उसका क्या बोलते हैं, एक न्यूमेरिकल देखा था। तो न्यूमेरिकल में आपको, अ, जो गिवन डेटा है वो लिखना पड़ेगा, फिर एक छोटा सा डायग्राम बना के उसको एक्सप्लेन करना पड़ेगा और फाइनली आपको आंसर निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप आंसर लिखो, जो भी आप आंसर लिखोगे उसका यूनिट लिखना आप नहीं भूलना बेटा, ठीक है। उसी के साथ साथ मैकेनिकल प्रॉपर्टीज में ये बहुत इंपॉर्टेंट है, you know relation between surface energy and surface tension, इसका डेरिवेशन याद करना है और इसके न्यूमेरिकल्स भी अच्छे से करके रखना है, क्योंकि सारी, अ, मैं सारी बोलने से अच्छा जो भी मैक्सिमम क्वेश्चंस इस चैप्टर से आते हैं बेटा वो आपको सरफेस एनर्जी सरफेस टेंशन से ही मिले हैं आज तक, ठीक है। तो वो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उसको ध्यान में लेना, यहाँ पे आप देख सकते हो। फिर बाद में हमने देखा थर्मोडायनामिक्स, थर्मोडायनामिक्स में हमने relation between this del U, W और क्यू, ये सारी चीजें देखी, स्टेटमेंट लिखना है, डायग्राम निकालना है, ठीक है। उसके बाद जो दो मैंने यहाँ पे लिखवा के दिए वो चीज और साथ में उसका फॉर्मूला। आप यहाँ पे देख सकते हो बेटा क्या कि अरेंजमेंट प्रॉपर होना चाहिए, जो जो क्वेश्चन का डिमांड है वो वो हमको बराबर लिखते आना चाहिए। अगर आप इतना करते हो तो क्या बात है, ठीक है। ये तो बेटा क्या बोलेंगे हम, 3 स्टार 7 स्टार भी बोलोगे तो भी चलेगा, ये तो आएगा, यानी अगर मान लो एग्जामिनर को लगता है क्या दूं ऑसिलेशन से क्या दूं, उसको अगर कुछ नहीं याद आ रहा है तो उठा के यही क्वेश्चन दे देगा। तो ये क्वेश्चन बहुत बढ़िया है, एक्सेलरेशन निकालना है, वेलोसिटी निकालनी है, उसकी 2-3 बार आप प्रैक्टिस कर दो, ये क्वेश्चन आपका पक्का हो जाएगा, ठीक है। ये सारी चीजें फाइनली आपको मिल जाता है। लेकिन जो मैंने सिर्फ यहाँ पे लिख के या फिर डिराइव करके छोड़ा है, आप उतना ही नहीं करोगे, उसके सामने भी एक दो लाइन लिखोगे कि for example this is the expression for velocity, This is the expression for displacement. ये सारी चीजें आप उसको आराम से लिखना है और सारी चीजें बताना है। सुपरपोजिशन में लॉज ऑफ वाइब्रेटिंग स्ट्रिंग हमने देखा, लॉज ऑफ लेंथ देखा, ठीक है, laws of tension and law of linear density. तो इतना सारा जो है वो हमने यहाँ पे क्लियर किया था, ठीक है। वैसे इस चैप्टर से मैंने कहा था कंपोजिशन ऑफ एसएचएम अच्छे से करके रखो, क्योंकि उसी के ऊपर क्वेश्चन आते हैं, किसके में, किसमें, सुपरपोजिशन में आते हैं, फिर उसके बीट्स के लिए भी आते हैं, वेव ऑप्टिक्स में भी आते हैं। तो ये सारी चीजें आप ध्यान में लो, ठीक है बेटा। उसके बाद काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस से ये क्वेश्चन हमने लिया था, derive Mayer's relation. Mayer's relation is one of the important relation जो ऑलमोस्ट हर एग्जाम, क्या बोलते हैं, न्यूमेरिकल में हमको देखने के लिए मिलता है। तो उसको डिराइव करने के लिए प्रॉपर डायग्राम बनाना है, सारी चीजें लिखना है। हमने जो डायग्राम बनाई है, डायग्राम में हमने क्या एक्सप्लेन किया है, वो सारी चीजें भी आपको लिखना है, ठीक है। उसके बाद उसको डिराइव करके फाइनली आपको कंक्लूड करना है। वेव ऑप्टिक्स में इंटरफेरेंस में कंस्ट्रक्टिव कंस्ट्रक्टिव डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस यहाँ पे लिया है। आप यहाँ पे डायग्राम बना सकते हो, इंटरफेरेंस का डेफिनेशन लिखो, कंस्ट्रक्टिव डिस्ट्रक्टिव का लिखो, ठीक है, और सेम उसी तरह कोहेरेंट सोर्सेस का भी लिखो। अभी यहाँ पे पूरी थियरी है बेटा, अब थियरी इतनी लिखने जाएंगे तो बहुत टाइम हो जाएगा, इसलिए मैंने आपको यहाँ पे दो तीन शॉर्ट पॉइंट्स बताए हैं, आपको वो पूरी तरीके से लिखना है, फाइन। उसी तरीके से इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में ये जो क्वेश्चन है बेटा, ये भी मैं बोलूंगा एकदम सेवन स्टार्स है, ये बहुत बार आ चुका है कि कैपेसिटर में कितना एनर्जी स्टोर होता है, वो सारी चीजें आपको यहाँ पे बतानी है। तो मैंने एक डायग्राम लिया, डायग्राम को एक्सप्लेन किया, एक्सप्लेन करने के बाद वर्क डन बताया, वर्क डन को इंटीग्रेट किया और फाइनली आंसर लेके आया। उसके अलग-अलग फॉर्म भी मुझे लिखने थे और साथ में एक छोटा सा न्यूमेरिकल भी मुझे वहां पे सॉल्व करना था, ठीक है। सिंपल था, मैंने वैल्यू पुटअप की और आंसर निकाला। उसी के साथ साथ ये जो आ, क्या बोलेंगे, ये जो E V R by two वाला फॉर्मूला है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको एग्जाम में बहुत बार देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। कहाँ ओरिजिन होता है मैग्नेटिज्म का, उसके बारे में यहाँ पे लिखा गया है, उसको सॉल्व किया गया है, राइट। और साथ ही में साथ आपको इसका एक क्या बोलेंगे, डेरिवेशन निकालना था। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन में ये बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, पकड़ लो आप, इसको भी मैं स्टार देना चाहूंगा। वो इसलिए देना चाहूंगा बेटा क्योंकि क्या होता है, जैसे बाकी के क्वेश्चंस होते हैं ना, वैसे इसी क्वेश्चन में एक चीज होती है कि आपको दो तीन कंसेप्ट यहाँ पे यूज होते हैं। फ्लक्स का भी होता है, then B L V, B L V that is induced EMF भी होता है और पावर का भी होता है। इसको पकड़ के एक हाथ छोटा सा क्वेश्चन और डाल देते हैं वो कि यार अगर ये ऐसी चीज है तो इसके साथ ये वाला भी दे दो, है ना। उसी के साथ साथ एसी सर्किट में हमने देखा बेटा इलेक्ट्रिक रेजोनेंस। इलेक्ट्रिक रेजोनेंस के न्यूमेरिकल्स बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं और ये जो फॉर्मूला मैंने यहाँ पे डिराइव किया है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। इस फॉर्मूले को मैं थोड़ा सा एक स्टार बना दूं, क्यों? क्योंकि क्वेश्चन जो है वो इस पे आने की चांसेस बहुत ज्यादा है, फाइन।
और उसका ग्राफ भी मैंने यहाँ पे निकाल दिया। फिर dual nature of radiation and matter में Einstein photo electric equation is the backbone of the chapter, उसको तो छोड़ना ही नहीं है। देखो दो टॉपिक यहाँ से कभी छोड़ना नहीं है। पहला एक्सपेरिमेंटल सेटअप का डायग्राम, वो मैंने डायग्राम की जो एक वीडियो डाली है उसमें देख लो, वहां पे मैंने कुछ इंपॉर्टेंट डायग्राम्स बनाई है, तो इंपॉर्टेंट डायग्राम्स बताई है, वो आप अच्छे से उसकी प्रैक्टिस करो। अगर पूरे नहीं भी हो पा रहे तो मैंने हर चैप्टर से ऑलमोस्ट, ठीक है, कम हो सकते हैं उससे भी, तो वो मैंने आपको बताया है, तो उसको देखो जरा सा, ठीक है। तो मैंने इक्वेशन लिखा और हर एक कैरेक्टरिस्टिक्स इस इक्वेशन के ऊपर मैंने एक्सप्लेन करने की कोशिश करी, राइट। उसके बाद structure of atom and nuclei में ये जो बोहर्स का जो मैंने क्वेश्चन लिया था, यानी ऑलमोस्ट जितने भी मैंने क्वेश्चन लिए आप देख लो, कितने भी क्वेश्चंस पेपर उठा के देख लो, आपको वो एक ही क्वेश्चन चार चार पांच पांच बार अभी तक पूछा हुआ दिखेगा। तो बोहर्स के ये जो तीन पोस्टुलेट है वो तो आपको एनी हाउ करने ही करने हैं, ये एक, ये दो, और वैसे ही सामने आपको तीन दिया गया है, ठीक है। और इसी के साथ साथ जो भी एनर्जी है उसके फॉर्मूले। देखो अभी ये जो डेरिवेशन है, ठीक है, ये डेरिवे, डेरिवेशन से आ, नहीं निकालेंगे हम, हम डायरेक्टली यहां पे इसका, क्योंकि डेरिवेशन के लिए अलग से वो मार्क्स वहां पे होते हैं, तो आप डायरेक्टली फॉर्मूला लिखे, माइनस लिखना जरूरी है। वो क्या शो करता है कि it is bound to the nucleus, okay, it is bound to the nucleus, वो ये शो करता है। और फाइनली आपको जो पूछा गया है उसका आंसर। और सेमीकंडक्टर डिवाइसेस में सारे ही आप जो क्या बोलेंगे ट्रुथ टेबल है उसको अच्छे से करो। आएगा कोई ट्रुथ टेबल पूछ सकता है, या फिर आप सपोज करो कि उसके ऊपर आ, कोई आपको एक छोटा सा डायग्राम दिया गया है उसको सॉल्व करने के लिए बोल सकता है, ये सारी चीजें बराबर है। So I think that is it for today. Exam पास में आ रही है, मैराथन्स भी शुरू हो गए हैं, आप वो भी अटेंड करो, ये भी अटेंड करो, लेकिन साथ में सेल्फ स्टडी करना छोड़ना नहीं है बेटा। सिर्फ मैराथन अटेंड करने से या फिर four marker, two marker, one marker करने से कुछ हासिल नहीं होने वाला। जब तक आप पढ़ने के बाद खुद उसको अप्लाई करने की कोशिश नहीं करोगे, खुद राइटिंग प्रैक्टिस नहीं करोगे, सीरियसली नहीं लोगे, तब तक आपको वो चीजें नहीं होने वाली एडजस्ट, ठीक है। तो आप ये ध्यान में लो बेटा कि हम जो है we are just the light, आपको हम रोड दिखा रहे हैं, चलना तो आप ही को है, हम तो नहीं चल पाएंगे उसमें, है ना, क्योंकि हमने तो कब का चल लिया है, तो हम तो नहीं चल पाएंगे उस पर। आप कितने भी मैराथन करो, आप कितने भी वन मार्कर करो, फोर मार्कर करो, लेकिन जब तक आप खुद नहीं पढ़ोगे तब तक कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। तो बस अब मैं ज्यादा टाइम नहीं लूंगा यहां पे आपका। That's it for today, thank you so much. अच्छे से प्रिपेयर करो, all the best, I will see you soon, thank you so much.